Hello everyone welcome to our YouTube channel audioverse ancient godly monarch chapter 1471 to 1480 जी डाउलों के चारों ओर चक्कर लगाते हुए आदित्य की हरकतें बेहद तेज थीं। कभी कभी एक चौंकाने वाली तलवार का इरादा शक्तिशाली आत्मा ऊर्जा के साथ फूट पड़ता था जो जी डाउलोंग के दिमाग में घुस गया था। जी डाउलोंग इससे बचने में इतने व्यस्त थे कि उनके पास किसी और चीज के लिए समय नहीं था। यहाँ तक कि ultimate violet sacred immortal art और थाउजेंड ऑटम्स एम्परर आर्ट भी अब बहुत कम प्रभावी थे क्योंकि वह ध्यान केंद्रित करने में सक्षम नहीं था। हालांकि उनका बचाव अभी भी बेहद मजबूत था। उसका शरीर बैंगनी रंग से चमक रहा था क्योंकि बैंगनी प्रकाश उसके पीछे एक बैंगनी दानव प्रकट कर रहा था, ताड़ के हमलों को नष्ट कर रहा था। भीतर निहित शक्ति इतनी शक्तिशाली थी कि कुछ भी चकनाचूर कर सकती थी। वह स्वयं अभी भी भाले से वार कर रहा था। उसने अपने पिछले अहंकार को वापस ले लिया और आदित्य को गंभीरता से लेना शुरू कर दिया और अधिक सतर्क हो गया। जी डाओलुंग फंस गया है, वह पहले ही दृढ़ विश्वास खो चुका है कि वह निश्चित विजेता होगा। वह युद्ध के मामले में अधिक रूढ़िवादी होने लगा, जबकि इस कृपान तलवार अमर राजा के हमले मजबूत और मजबूत होते गए। उनकी तलवार कला अद्भुत और बिना दोष के है, जो भयानक तलवार के इरादे को जन्म देती है। उनके प्रत्येक तलवार के हमले में एक गठन द्वारा संचालित तलवार के हमले के बराबर शक्ति होती है। गड़गड़ाहट एक दिशा में जेडाई दाओयांग का एक रक्षक बाहर निकला। यह आदमी एक अंतिम चरण शिखर चरण का अमर राजा था। जब उसने जी डाओलोंग को एक हाथ खोते हुए देखा तो वह तुरंत उसकी सहायता करना चाहता था। हालांकि जीत और हार अभी भी अनिश्चित थी। अगर जी डाओलोंग वास्तव में हार गए और यहां मर गए तो उनके पास वायलेट सम्राट को जवाब देने का कोई तरीका नहीं होगा। उसे ब्लॉक कर दो, बाई किंग ने ठंडी आज्ञा दी। कई शक्तिशाली शैतान कृषकों ने अपने कानून के क्षेत्र को खोल दिया, जिससे आकाश रक्तरंजित प्रकाश की किरणों से चकनाचूर हो गया क्योंकि निर्णय की शक्ति उस विशेषज्ञ पर हावी हो गई, उसे और जी डाउलों के अन्य रक्षकों को अपने भीतर फंसा लिया। इससे पहले बाई किंग ने पहले ही कहा था कि वह जी डाउलों को मार डालेगी। अब चूंकि जी डाउलों के साथ कोई इतना शक्तिशाली व्यवहार कर रहा था, वह स्वाभाविक रूप से किसी अन्य को इसमें बाधा डालने की अनुमति नहीं देगी। क्या आप सभी वास्तव में वायलेट सम्राट के साथ एक मौत की शिकायत स्थापित करना चाहते हैं? जी डाउलों के रक्षकों ने आजादी से संघर्ष करने की पूरी कोशिश की तो गुस्से की एक गड़गड़ाहट सुनाई दी। आपके वायलेट माउंटेन का युवा मास्टर किसी के साथ उचित द्वंद्व लड़ रहा है। यदि वह मर जाता है तो इसका मतलब केवल यह है कि वह बेकार है। इससे पहले क्या वह अत्यंत अहंकारी नहीं था? अब जब जीत निश्चित नहीं है तो तुम लोग हमें डराने के लिए उसकी पृष्ठभूमि का हवाला दे रहे हो। बुझी शांति से बोली। किसी भी मामले में हम में से असंख्य डेविल द्वीप समूह वायलेट पर्वत से क्यों डरेंगे? हास्यास्पद। लड़ाई अभी भी पहले की तरह तीव्र थी और जी डाओलोंग ने जितनी लंबी लड़ाई लड़ी, उसकी आत्मा उतनी ही अधिक कांपने लगी। उनका आत्मविश्वास धीरे धीरे खत्म हो रहा था और इससे भी ज्यादा भयानक बात यह थी कि उन्हें पता चला कि आदित्य के हमले वास्तव में मजबूत हो गए हैं।
ऐसा लगा कि आदित्य के पास अनगिनत तुरुप के पत्ते हैं और वह अभी भी कुछ रिजर्व में रख रहा है। इस क्षण आदित्य की आंखों में एक तीव्र शीतलता झिलमिला उठी। उसका सिलहूट उसके बाएं हाथ में एक छोटे शिवालय के रूप में चमक उठा। कार्यक्षेत्र एक ठंडी आवाज गड़गड़ाहट, कानून डोमेन ने तुरंत दूसरों की दृष्टि को अवरुद्ध करते हुए आसपास के स्थान को घेर लिया। वह क्या करने की योजना बना रहा है? क्या वह जी डाओलोंग को मारने के लिए अपने तुरुप के पत्ते का उपयोग करने जा रहा है? दर्शक सभी हैरानी से देखते रह गए। इससे पहले उन्होंने अपना कानून डोमेन बिल्कुल जारी नहीं किया था। क्या वह अभी भी रिजर्व में कुछ ताकत वापस रख रहा है? वह नहीं चाहता कि जब वह जी डाओलोंग को मार रहा हो तो कोई भी उसके तुरुप के पत्ते को देखे। जी डाओलोंग ने अपनी सूक्ष्म आत्मा को मुक्त करते हुए गर्जना की। उसके पीछे विशाल ने जुड़वा भाले चलाए, हमलों की झड़ी के साथ आगे निकल गए, जिससे पूरा स्थान हिल गया। आदित्य करीब चला गया। उसने इस स्थान को सील कर दिया क्योंकि वह अपनी पहचान छिपाना चाहता था। आखिरकार अगर उसने कुछ विशेष तकनीकों को उजागर किया तो दर्शकों को कुछ सुराग मिल सकते हैं और सीख सकते हैं कि वह कौन है। हालांकि जी डाओलोंग वह व्यक्ति था जिसे उसे मारना था, जिस क्षण उसने ऐसा किया, वायलेट सम्राट निश्चित रूप से क्रोधित हो जाएगा। जी डाओलोंग को मारने के लिए कृपाण तलवार अमर राजा की पहचान का उपयोग करने से उसे कुछ परेशानी से बचाया जा सकेगा। छोटा पगोडा और भी तेज चमक रहा था। आदित्य ने एक बड़ा कदम आगे बढ़ाया और एक भारी दबाव ने सब कुछ दबा दिया। उसी समय शिवालय के भीतर की पवित्र इच्छा बाहर निकली, जिसके कारण जी डाओलोंग के ऊपर हवाई क्षेत्र में कई पैगोडा भौतिक हो गए, जिससे उसके पीछे वायलेट विशाल को दबा दिया गया। दबाव आदित्य दहाड़ा। उसके बाद वह जी डाओलोंग की आत्मा को चीरना चाहते हुए अपनी कृपाण से अलग हो गया। जी डाओलोंग अपनी आंखों में पागलपन के साथ संघर्ष कर रहा था, लेकिन उसकी हरकतें अभी भी बंधी हुई थीं। यह देखते हुए कि उसकी साधना कितनी ऊंची थी, वह वास्तव में इस सीमा तक ही सीमित था। आदित्य का भाव ठंडा था। फिर उसने जी डाओलोंग के सिर में घुसने का लक्ष्य रखते हुए अपनी तलवार से वार किया। स्क्रैम जी डाओलोंग ने एक शक्तिशाली प्राचीन दर्पण निकाला और एक पल में इस स्थान की सारी ऊर्जा नष्ट हो रही थी। आदित्य ने केवल अपने हाथ में तलवार को आईने में चूसा हुआ महसूस किया। गुस्से की चीख के साथ जी डाओलोंग ने एक ताड़ का प्रहार किया, जो आदित्य पर टूट पड़ा, जिससे वह पीछे हट गया क्योंकि वह दुख से कराह रहा था, ताजा खून खा रहा था। प्राचीन दर्पण से प्रकाश आकाश में चला गया, सब कुछ अलग कर दिया। एक सम्राट श्रेणी के हथियार की आभा। जी डाओलोंग शिखरचरण अमर राजा, एक सम्राट हथियार की ताकत उधार ले रहा है, भीड़ सदमे में बोली। क्या जी डाओलोंग को इस हद तक मजबूर किया गया था? हालांकि यह स्थान प्राचीन सम्राटों का शहर था। अमर राजाओं का अपना मार्ग होता है और अमर सम्राटों का अपना मार्ग होता है। हवा से एक निराकार कानून ऊर्जा का दबाव जी डाओलोंग पर उतरा, जैसे स्वर्ग का प्रकोप उस पर ताला लगा रहा हो। इस भयानक ऊर्जा ने सीधे तौर पर सम्राट के हथियार की शक्ति को नकार दिया, इसकी चमक को कम कर दिया। एक कर्कश ध्वनि निकली, दर्पण की सतह पर दरारें दिखाई देने लगीं जैसे सम्राट श्रेणी का हथियार चकनाचूर होने लगा। प्राचीन सम्राटों के शहर में यह नियम था। सम्राट रैंक वाले हथियारों का इस्तेमाल केवल अमर सम्राटों के खिलाफ ही किया जा सकता है।
उन्हें अमर राजाओं के खिलाफ इस्तेमाल नहीं किया जाना चाहिए। स्क्रैम इजी डाउलोंग आसमान में दहाड़ा। हालाँकि आदित्य घायल हो गया था, उसने एक और चमकदार तलवार के हमले को अंजाम देने में कोई समय बर्बाद नहीं किया। तलवार की रोशनी की यह किरण तुरंत जी डाउलों की आँखों में चली गई, उसे एक ड्रीमस्केप में खींच लिया। मारना आदित्य की हत्या का इरादा आसमान में उठ गया। यह तलवार का प्रहार जीवन काटने में सक्षम था। जेडाई डेओलोंग ज़ोर से दहाड़ा, उसके रक्षक आगे बढ़ना चाहते थे, लेकिन वे सभी फंस गए थे, कुछ भी करने में असमर्थ थे। तलवार के वार के उतरते ही हवा में ताज़ा खून छलकने लगा। तलवार के हमले की विनाशकारी शक्ति जी डाउलों की छाती में घुस गई, लेकिन इस समय एक शक्तिशाली प्रकाश प्रकट होने के रूप में एक शानदार प्रकाश फूट पड़ा। यह कोई और नहीं बल्कि वायलेट सम्राट का सिलहूट था। उसका गुस्सा आसमान में बढ़ गया। वायलेट क्यूई उसके चारों ओर बेतहाशा फैल गया क्योंकि वह कृपान तलवार अमर राजा को घूर रहा था। एक सम्राट की सुरक्षात्मक अमर भावना। तुम्हें लगता है कि तुम इस लड़ाई में दखल दे सकते हो? आदित्य ने उसे देखा और ठंडी हँसी। तो क्या हुआ अगर वायलेट सम्राट प्रकट हुआ? वह कोई और नहीं बल्कि अमर ज्ञान द्वारा निर्मित एक प्रक्षेपण था। अमर राजा के स्तर पर, विशेष रूप से बाद के चरणों में, सुरक्षात्मक अमर भावना पहले से ही बेकार थी, उनके पास पर्याप्त शक्ति नहीं थी। इस तथ्य की तो बात ही छोड़ दें कि यह स्थान प्राचीन सम्राटों का शहर था। यहाँ तक कि शिखर स्तर के अमर सम्राटों को भी यहाँ के नियमों का पालन करना पड़ता था। जैसे ही प्राचीन सम्राटों के शहर से कानून की ऊर्जा उस पर उतरी, वायलेट सम्राट के प्रक्षेपण के चारों ओर बैंगनी प्रकाश ने एक प्रकाश ढाल का निर्माण किया, जैसा कि उन्होंने बात की थी। उसे छोड़ दो। वायलेट सम्राट समझ गया कि उसकी अमर भावना आदित्य के लिए कुछ भी करने में सक्षम नहीं है, और इसलिए उसका स्वर बहुत अधिक दबंग नहीं था। हालाँकि आदित्य केवल ठंडेपन से मुस्कुराया और उसकी ओर देखा, स्क्रैम। जैसे ही उनकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, अनगिनत लोग दंग रह गए। पागल! यह आदमी तो बहुत ही पागल था। उसने वायलेट सम्राट को डराने के लिए कहने का साहस भी किया। यह एक सम्राट का अपमान था, एक शिखर स्तर का अमर सम्राट। वायलेट सम्राट की अभिव्यक्ति अतुलनीय रूप से कुरूप हो गई। शहर से कानून की ऊर्जा सुरक्षात्मक प्रकाश ढाल में विस्फोट करती रही और ऐसा लग रहा था कि वह टूट जाएगी और कभी भी उसके शरीर पर वार कर सकती है। उसका प्रोजेक्शन फीका पड़ने वाला था। लेकिन फिर भी वायलेट सम्राट ने अपनी आँखें आदित्य पर टिका दी, उसे घूरते हुए वह चाहता था कि आदित्य उससे डरे। हालाँकि उन्हें इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि यह कृपान तलवार अमर राजा लंबे समय से उनके साथ मौत का दंश झेल रहा था। वह जी डाउलोंग को कैसे बख्शेगा? अगर तुम मुझे मारोगे तो तुम हमारे पूरे वायलेट माउंटेन के दुश्मन बन जाओगे। कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप अमर लोकों में कहा जाते हैं, आपके लिए जीवित रहने का कोई रास्ता नहीं होगा। यहाँ तक कि आपके दोस्तों और परिवार को भी हम शिकार बना लेंगे। जी डाओलोंग ने धमकी दी। हाँ हाँ हाँ। जी डाओलोंग, आप वास्तव में एक दयनीय व्यक्ति हैं।
एक शिखरवस्था के अमर राजा के रूप में आपके पास वास्तव में ऐसे वचन कहने के लिए चेहरा है। मैं वास्तव में आपके लिए दुखी हूँ। आदित्य ने जवाब दिया। उसकी आँखों ने एक और आत्महमला किया। उसकी तलवार ने एक तलवार क्यूई नदी को गिरा दिया, जो सब कुछ नष्ट करना चाहती थी, जी डाओलोंग की ओर बढ़ी। जी डाओलोंग दहाड़ा लेकिन दमनकारी दबाव बहुत अधिक था। वह विरोध करने में लाचार था। वह जी डाओलोंग वायलेट सम्राट का बेटा। जब वह प्राचीन सम्राटों के शहर में आया तो उसकी आकांक्षाएँ कितनी ऊँची थीं। वह सभी प्रतिभाओं को अपने पैरों के नीचे दबा लेना चाहता था, लेकिन किसने सोचा होगा कि वह यहाँ एक गुमनाम अमर राजा द्वारा मारा जाने वाला है। तलवार की ची तेज़ी से उड़ी, जिससे उसकी दूसरी भुजा टूट गई। जी डाओलोंग की आँखों में झिलमिलाहट की भारी भावना थी। आप ऐसा क्यों कर रहे हो? तुम मुझे मारने के लिए कोई कसर क्यों नहीं छोड़ना चाहते? जी डाओलोंग अनिच्छा से दहाड़ा। क्योंकि मैं आदित्य हूँ, जी डाओलोंग के दिमाग में एक आवाज़ गूंज उठी। जी डाओलोंग की आँखें चौड़ी हो गईं, तलवार का हमला उसके बाद एक सेकंड के विभाजन के बाद गिरा, उसे खत्म कर दिया। जी डाओलोंग की आँखें खुली हुई थीं, वह आखिरकार समझ गया कि यह कृपान तलवार अमर राजा उसे क्यों मारना चाहता था। मरने से पहले वह अभी भी इस तथ्य से सदमे से भर गया था कि आदित्य पहले से ही उसे मारने के लिए काफ़ी मज़बूत था। उस समय यह चींटी जैसा चरित्र ज़मीन पर एक कीड़े के समान था। वह किसी भी क्षण आदित्य को पटक तक कर मार सकता था। अब पछतावे के लिए पहले ही बहुत देर हो चुकी थी। जी डाओलोंग के मरने के बाद यह पूरा स्थान खामोश हो गया। दूर दूर से आए अमर राजा सभी हृदय में अवाक रहकर इस दृश्य को विस्मय से देखते रहे। जी डाओलोंग का सिर आदित्य ने मरते समय काट दिया था। जी डाओलोंग की आँखें खुली हुई थीं, अनिच्छा से भरी हुई थीं। वह एक उत्कृष्ट प्रतिभाशाली, एक शिखर स्तरीय अमर राजा था, जिसके पास बेजोड़ युद्ध कौशल था। वह वायलेट सम्राट का बेटा था और उसके पास सम्राट के दर्जे के हथियार भी थे। लेकिन फिर भी आज उनका यहाँ निधन हो गया। ठीक इसी समय प्राचीन सम्राटों के शहर से बहुत दूर एक स्थान पर पूर्वी क्षेत्रों में स्थित एक बैंगनी पर्वत था। वायलेट पर्वत पर एक अत्यधिक दमनकारी आभा फूट पड़ी, जिसने सब कुछ निगल लिया, जिससे आकाश का रंग बदल गया, बैंगनी हो गया। वायलेट माउंटेन के सभी विशेषज्ञों के चेहरे पर सदमे के भाव थे। वे सभी सेंट्रल स्काई पैलेस को घूर रहे थे क्योंकि उनके चेहरे पर घबराहट दिखाई दे रही थी। वायलेट सम्राट गुस्से में था। क्या हो रहा था? क्या अभी कुछ हुआ? ज़ोर से उछाल के साथ वायलेट सम्राट हवा में उड़ गया। दुनिया में सब कुछ घूर रहा था। वह एक शिखर स्तर का अमर सम्राट था। अमर लोगों में कितने उसके बराबर खड़े हो सकते हैं? हालाँकि उनके दो बेटों की एक के बाद एक मृत्यु हो गई, जेडाई दाओयांग और जेडाई डेओलोंग। उसने अपने सिर को झुकाया जैसे कि वायलेट पुतलियों का एक जोड़ा हवा में दिखाई दिया, दूरी के माध्यम से झाँक रहा था, जिससे वायलेट पर्वत पर शिष्यों के दिल और दिमाग कांपने लगे। सभी ने अपनी साधना रोक दी, कुछ भी कहने का साहस नहीं कर रहे थे। वायलेट सम्राट को इतना क्रोधित करने के लिए कुछ प्रमुख होना चाहिए। काफ़ी समय हो गया है जब उन्होंने वायलेट सम्राट को इतना क्रोधित देखा था। वायलेट पर्वत के अमर राजा अब बाहर चले जाते हैं। हम इस आदमी का शिकार करने के लिए प्राचीन सम्राटों के शहर जा रहे हैं।
वायलेट सम्राट ने ठंडी आज्ञा दी। हवा में बैंगनी रोशनी चमक उठी, जैसे कृपान तलवार अमर राजा की विशेषताएँ दिखाई दी। वायलेट सम्राट का गुस्सा इस व्यक्ति के कारण लग रहा था। अब वायलेट सम्राट इस आदमी का शिकार करने के लिए वायलेट पर्वत के सभी अमर राजाओं को जुटाना चाहता था। इस व्यक्ति ने वास्तव में क्या किया है? क्या जी डाओलोंग वायलेट सम्राट का पुत्र वर्तमान में प्राचीन सम्राटों के शहर में नहीं था? क्या ऐसा हो सकता है? जब उन्होंने एक निश्चित संभावना के बारे में सोचा तो उनके सारे शरीर कांपने लगे। प्राचीन सम्राटों के शहर में यहाँ के सभी विशेषज्ञ जी डाओलों को मारे जाने को देखकर सदमे में आ गए थे। यह कृपान तलवार अमर राजा ने वास्तव में वास्तव में किया था। उसने वायलेट सम्राट के प्रक्षेपण को अपमानित किया, उसे झाड़फूंक करने के लिए कहा और जी डाओलों का सिर कलम कर दिया। इससे पहले जेडाई डेओलोंग ने उसका वध करने के लिए उसका अपमान किया था, लेकिन अब जेडाई डेओलोंग ही वह था जो इतनी दयनीय स्थिति में मर गया। जी डाओलोंग की मृत्यु के कारण अन्य लड़ाइयाँ समाप्त हो गईं। आखिरकार इस पूरे क्षेत्र में सबसे मुख्य पात्र कोई और नहीं बल्कि जी डाओलोंग थे। वह वही था जो महिला शैतान पुजारी को मारना चाहता था, जिसके कारण इतने बड़े पैमाने पर लड़ाई हुई। अब जबकि जी डाओलोंग की मृत्यु हो गई है, हर कोई अचंभे में था। वायलेट पर्वत के विशेषज्ञ एक के बाद एक कांपते रहे, जी डाओलोंग की लाश को घूरते हुए यह विश्वास करने की हिम्मत नहीं हुई कि यह दृश्य वास्तविक था। अमर लोकों में एक अमर सम्राट का बेटा एक ऐसा चरित्र था जिसे लगभग कोई भी ठेस नहीं पहुंचाएगा, वे स्वाभाविक रूप से इतनी आसानी से नहीं मरेंगे। इस तथ्य की तो बात ही छोड़ दें कि जी डाओलोंग एक शिखरवस्था वाला अमर राजा था। भले ही जी डाओलोंग ने किसी सर्वोच्च चरित्र को नाराज किया हो, फिर भी उस व्यक्ति को जी डाओलोंग की पृष्ठभूमि पर विचार करना होगा और उसे मारने की हिम्मत नहीं करेगा। आखिरकार शिखर स्तर के अमर सम्राट द्वारा बदला लेना कुछ ऐसा था जिसका सामना कोई नहीं करना चाहता था। हालाँकि जेडाई डेओलोंग ने एक पागल व्यक्ति को नाराज कर दिया। इस कृपान तलवार अमर राजा ने सीधे सबके सामने जी दाओलोंग को मार डाला। वायलेट पर्वत के लोगों को छोड़कर स्वर्गीय तावीज क्षेत्र के कई लोगों को भी अचंभित कर दिया गया। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि आदित्य इतना निर्दयी होगा, सीधे जी डाओलों को मार डालेगा। आपने जी डाओलों को मार डाला, वायलेट सम्राट आपको कभी नहीं छोड़ेगा। वायलेट पर्वत से अमर राजा निश्चित रूप से आपको शिकार करने के लिए प्राचीन सम्राटों के शहर में आएँगे। महोदय, आपको यह स्थान पहले छोड़ने और कुछ समय के लिए छिपने की आवश्यकता हो सकती है। बुजी ने अपनी आवाज आदित्य तक पहुंचाई। आदित्य की आँखें चमक उठीं, उन्होंने बुजी की ओर देखा और जोर से जवाब दिया, फिर गेजिंग एम्परर सिटी में जी डाओलोंग ने पहले ही यह कहते हुए मेरा अपमान किया है कि मैं उसके साथ बराबरी पर रहने के योग्य नहीं हूँ और वह पहले से ही मारना चाहता था मुझे फिर वापस। हालाँकि वास्तविकता ने साबित कर दिया है कि जी डाओलोंग केवल इतना ही था। इतनी कमजोर ताकत से वह वास्तव में इस सीट को मारना चाहते थे। यह सीट उसे कैसे बख्शेगी? मैं उन लोगों को मार डालूँगा जो मुझे मारना चाहते हैं।
आदित्य ने एक दबंग लहजे में बात की और कृपान तलवार अमर राजा के रूप में अपनी छवि को और मज़बूत किया, जब दूसरों को संदेह था कि उन्हें जी डाउलों के साथ कुछ और शिकायत थी। वह कृपान तलवार अमर राजा की पहचान का उपयोग करके प्राचीन सम्राटों के शहर में आया था और दूसरों के साथ प्रतिस्पर्धा करके वह निश्चित रूप से दुश्मन बना लेगा। दो अलग अलग पहचानों का उपयोग करना निस्संदेह बेहतर विकल्प था। आप लोग बेहतर तरीके से वायलेट सम्राट के क्रोध को झेलने के लिए तैयार रहें, वायलेट पर्वत के शिखरचरण के अमर राजा ने ठंडेपन से बात की। उसका शरीर कांप रहा था, क्योंकि वह अभी भी जी डाओलोंग की मौत से ठंडक महसूस कर रहा था। मैंने मूल रूप से जी डाओलोंग को मारने की भी योजना बनाई थी। इस कुढ़न के लिए चाहे जो भी हो, मुझे फंसाया जाएगा। चूँकि यह मामला है, चलो वध जारी रखें। दया दिखाने की कोई जरूरत नहीं है। बाई किंग ने तुरंत निर्णायक रूप से सराहना की। वह जिस व्यक्ति से नफरत करती थी वह वायलेट सम्राट था। शिखर स्तर के अमर सम्राट के रूप में उसने वास्तव में अपनी स्थिति की उपेक्षा की और आदित्य पर आक्रमण किया। चूँकि वायलेट सम्राट पहले से ही उसके आदित्य गेगे को मारना चाहता था, तब किसी भी चर्चा की कोई आवश्यकता नहीं थी, वह अब और परवाह नहीं करेगी और वह मूल रूप से यहाँ थी जिसका कारण जी डाउलों का शिकार करना था। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? वह शिखरवस्था अमर राजा क्रोध से गर्जना करने लगा। हालाँकि कई डेविल कल्टीवेटर पहले ही निकल चुके थे। आदित्य की आँखें अतुलनीय रूप से ठंडी थीं। अपने सिलहूट की एक चमक के साथ उन्होंने शैतान के किसानों के साथ अपने हमलों का समन्वय किया क्योंकि वे वायलेट पर्वत के विशेषज्ञों की ओर अपना रास्ता मार रहे थे। उनके लिए चीजें साधारण थीं। भविष्य में ये सभी लोग शत्रु होंगे जो उसकी जान चाहते हैं। वह अब जितने लोगों को मार सकता है, मार डालेगा। काय करते Skymist immortal empire, paragon sword संप्रदाय और उनके सहयोगियों के विशेषज्ञों ने बातचीत में अपनी आवाज प्रसारित करते हुए आपसी नजरों का आदान प्रदान किया। जी डाओलोंग के मरने के बाद स्थिति को नियंत्रित करना इतना आसान नहीं होगा। तुओबा सेंट्सकी और जुन मेंगचेन का समूह भी अपनी आवाजें प्रसारित कर रहा था। जून मेंगचेन ने कहा, वरिष्ठ तुओबा, अन्य पूर्वी शक्तियों के ये विशेषज्ञ सभी झिझक रहे हैं, वे शायद अब लड़ने का इरादा नहीं रखते। कैसा रहेगा कि हम उन्हें रोक दें और वरिष्ठ भाई किन और शैतान काश्तकारों को वायलेट पर्वत के विशेषज्ञों से निपटने के दौरान आराम से रहने दें। वह अच्छा विचार, तुओबा संतस्की ने सिर हिलाया। उन सभी ने अपना आभामंडल जारी किया और स्काईमिस्ट अमर साम्राज्य और उनके सहयोगियों की ओर बढ़ गए। जैसा कि जून मेंगचेन ने उम्मीद की थी, इन लोगों के पास अब युद्ध करने का दिल नहीं था, लेकिन यह बहुत अच्छा नहीं लगेगा अगर वे वायलेट माउंटेन के विशेषज्ञों को छोड़ दें और वैसे ही चले जाएं। इसलिए जब उन्होंने जुन मेंगचेन और अन्य लोगों के खिलाफ लड़ाई लड़ी तो उन्होंने जानबूझकर अपनी लड़ाई को और आगे बढ़ा दिया और अपना पूरा प्रयास नहीं किया। वायलेट पर्वत के विशेषज्ञ जल्द ही घिर गए। आदित्य ने अपना नरसंहार तब तक जारी रखा जब तक कि वहां एक शिखरचरण अमर राजा ने दहाड़ते हुए कहा, चलो पीछे हटें। जैसे ही उसकी आवाज की आवाज फीकी पड़ी, वायलेट माउंटेन के विशेषज्ञ सभी अलग अलग दिशाओं में बिखर गए। हालाँकि शैतान किसान और आदित्य उन्हें कैसे भागने दे सकते थे। न्यायिक शक्ति के साथ साथ उनके दमनकारी कानून डोमेन से बनी एक जेल को तुरंत हटा दिया गया, उनके आंदोलनों को प्रतिबंधित कर दिया क्योंकि उन्होंने वध।
जारी रखा। अंत में केवल कुछ शिखरवस्था वाले अमर राजा बच निकलने में सफल रहे। बाकी सब यहीं मर गए। स्काई मिस्ट इमोर्टल एम्पायर और उनके गठबंधन के अमर राजाओं के लिए वे वास्तव में पहले से ही चुपचाप युद्ध के मैदान से बाहर चले गए थे। जी डाओलोंग वास्तव में एक गलत मौत मरा। ये सभी लोग समझ गए थे कि जी डाओलोंग को मरते हुए देखने के बाद वायलेट सम्राट क्रोधित हो जाएगा। वे उम्मीद कर रहे हैं कि वायलेट सम्राट उनके लिए इन लोगों को मारने के लिए यहाँ और अधिक बल भेजेगा। वे अपनी ताकत बचाना चाहते थे। विभिन्न प्रमुख शक्तियों के गठबंधन के बंधन स्वाभाविक रूप से इतने ठोस नहीं होंगे। दर्शकों ने चर्चा की। आदित्य ने युद्ध के मैदान पर नजर डाली, फिर वह बुजी, बाई किंग और अन्य शैतान काश्तकारों की ओर मुड़ा और उसने कहा, सबको हमें भविष्य में और अधिक सतर्क रहना होगा। कृपान तलवार अमर राजा, आपको और अधिक सावधान रहना होगा, बुजी ने याद दिलाया। आखिरकार वे कंधे से कंधा मिलाकर लड़े थे। भले ही उन्हें पता नहीं था कि कृपान तलवार अमर राजा आदित्य थे, फिर भी उन्हें उनके प्रति अच्छी इच्छा थी। इस लड़ाई के बाद वे पहले से ही दोस्त की तरह थे। विदाई। आदित्य ने हाथ जोड़ लिए। उसके बाद उसने क्षेत्र से प्रस्थान करने से पहले जून मेंगचेन की दिशा में एक नजर डाली। उसे इस बात का डर नहीं था कि वायलेट माउंटेन के विशेषज्ञ उसके लिए परेशानी खड़ी कर देंगे। इससे पहले जी डाओलोंग को मारने का उसका कार्य निश्चित रूप से कई सर्वोच्च अमर राजाओं को झटका देने के लिए पर्याप्त था। जी डाओलोंग केवल शिखर चरण के शुरुआती चरण में हो सकता है, लेकिन उसकी युद्ध क्षमता निस्संदेह बाद के चरण में एक अमर राजा के बराबर थी। लेकिन फिर भी वह अभी भी कृपान तलवार अमर राजा के लिए मर गया। इसने इसे ऐसा बना दिया कि हर कोई जो उससे निपटना चाहता था, उसे पहले अपने कार्यों के बारे में सावधानी से सोचना पड़ा। अमर राजा जो यह सब देख रहे थे क्रमशः उनके जाते ही आह भरी। जी डाओलोंग की मौत की खबर जल्द ही प्राचीन सम्राटों के शहर के चारों ओर फैल गई, जिससे काफी हंगामा हुआ। जब खबर बाहर आई तो अमर लोग भी हैरान रह गए। आखिरकार जी डाओलोंग काफी प्रसिद्ध था, एक शिखर चरण अमर राजा और साथ ही वायलेट सम्राट का एक बेटा, फिर भी वह मारा गया था। इसने कई सर्वोच्च अमर राजाओं को रहस्यमय कृपान तलवार अमर राजा के बारे में जानने के लिए उत्सुक किया। उसके बाद और खबरें प्रसारित हुईं। इससे पहले कि यह कृपान तलवार अमर राजा ने जी डाओलों को मार डाला, उसने पहले ही कई अन्य अमर राजाओं को मार डाला था, जिसमें पैरागॉन तलवार संप्रदाय के एक शिखर चरण के अमर राजा भी शामिल थे। एक पल में कृपान तलवार अमर राजा का नाम प्राचीन सम्राटों के पूरे शहर में गूंज उठा, क्योंकि कई अमर राजा इस पागल आदमी के बारे में चर्चा करने लगे। इस पागल आदमी की आंखों में अमर लोगों की चरम शक्तियां बिल्कुल नहीं थीं। उसके बाद प्राचीन सम्राटों के शहर में कई अमर राजा थे जो कृपान तलवार अमर राजा को चुनौती देना चाहते थे और देखना चाहते थे कि जी डाओलों को मारने में सक्षम होने के लिए वह वास्तव में कितना मजबूत था। कुछ लोगों का कहना था कि वायलेट सम्राट का बेटा जी डाओलोंग बस कोई ऐसा व्यक्ति था जो उसकी प्रतिष्ठा के योग्य नहीं था। उनके जैसा शिखर स्तर का अमर राजा वास्तव में एक मध्य चरण के द्वारा मारा गया।
यह एक घिनौना युद्ध था और अगर जी डाओलों की मृत्यु नहीं हुई तो भी वह इतना सम्मान नहीं खो पाएगा। स्वाभाविक रूप से ऐसे लोग भी थे जो कृपान तलवार अमर राजा के साहस का सम्मान करते थे। यहाँ तक कि कुछ लोग ऐसे भी थे जो इस कृपान तलवार अमर राजा से मिलना चाहते थे, यह देखते हुए कि वह वास्तव में किस प्रकार का व्यक्ति था। ऐसे दृश्य में जहाँ वायलेट पर्वत के इतने सारे विशेषज्ञ एकत्र हुए थे, जी डोयांग को मारने में सक्षम थे। यहाँ तक कि वायलेट सम्राट को डराने धमकाने के लिए कहने का साहस और प्रतिद्वंद्वी तलवार संप्रदाय और ताइहुआ अमर राजवंश से अमर राजाओं को मार डाला। कई दिनों के बाद प्राचीन सम्राटों के शहर में एक प्राचीन महल के बाहर अनगिनत विशेषज्ञ इकट्ठे हुए थे। वे सभी जीर्ण शीर्ण महल को घूर रहे थे क्योंकि उनकी आँखों में तेज चमक रहा था। प्राचीन सम्राटों के शहर में अनगिनत रहस्य छिपे थे। यहाँ के विशेषज्ञ उन्हें उजागर करने की उम्मीद में लगातार खोज कर रहे थे। कौन है ये? अभी प्राचीन महल के बाहर पालथी मारकर एक व्यक्ति बैठा था, उसकी आँखें ध्यान में बंद थीं। सम्राट के भाग्य की कितनी चौंकाने वाली राशि है, किसी ने सम्राट के भाग्य पर उसकी पीठ के पीछे नजर डाली। इस तरह के चरित्र का विरोध करना अच्छा नहीं था। उनके सम्राट का भाग्य बहुत चमकदार था और स्पष्ट रूप से उनकी डरावनी युद्ध उपलब्धियों का संकेत दिया, कई व्यक्तियों से भय और सम्मान एकत्रित किया। केवल ऐसा चरित्र ही सम्राट के भाग्य का इतना बखान कर पाएगा। कृपाण और तलवार किसी ने देखा कि इस आकृति के पीछे कृपाण और तलवार बंधी हुई थी। क्षण भर में उस व्यक्ति की आँखों में उत्तेजना चमक उठी। अभी कृपान तलवार अमर राजा बेहद प्रसिद्ध है, उसके कर्म प्राचीन सम्राटों के शहर के चारों ओर घूम रहे हैं। आप कृपान तलवार अमर राजा हैं, एक आवाज निकली। एक क्षण बाद कुछ अमर राजाओं ने वास्तव में किनारे की ओर कदम बढ़ाया, एक रास्ता खोल दिया क्योंकि कई आकृतियाँ उनके माध्यम से चली गईं। नेतृत्व करने वाला व्यक्ति वास्तव में एक महिला अमर राजा थी। वह बेहद खूबसूरत थी और उसकी एक झलक ही बड़पन की आभा को महसूस करने के लिए काफी थी। यह महिला चंद्रमा की सुंदरता को फीका करने में सक्षम थी। वहीं खड़े होकर वह सबकी निगाहों को अपनी ओर आकर्षित करते हुए सबके आकर्षण का केंद्र बन गईं। जो किंग्याओ अमर राजाओं ने तुरंत उसकी पहचान जानकर इस महिला को देखा। वह मध्य क्षेत्रों में एक शीर्ष स्तरीय सुंदरता थी। न केवल वह सुंदर थी, बल्कि उसकी प्रतिभा भी आश्चर्यजनक रूप से उच्च थी, जिसके कारण कई पुरुष उससे ईर्ष्या करते थे और अन्य महिलाओं में ईर्ष्या पैदा करते थे। आदित्य ने अभी भी अपनी आँखें बंद कर रखी थीं, ऐसा लग रहा था जैसे उसने शब्द नहीं सुने हों। इस दौरान काफी संख्या में लोग आए और हंगामा किया। शायद यह उस घटना के कारण था जहाँ उसने जी डाउलों को मार डाला था। बहुत से लोग उसकी पीठ पर तलवार और तलवार देखकर उसकी पहचान का अनुमान लगाने में कामयाब रहे। मैं तुमसे बोल रहा हूँ, मुझे नजरअंदाज करके क्या तुम कुछ ज्यादा ही असभ्य नहीं हो रहे हो? जो किंग्याओ के चेहरे पर एक हल्की मुस्कान दिखाई दी, जिससे तुरंत माहौल चमक उठा। उसने उत्सुकता से आदित्य का सर्वेक्षण किया। यह आदमी जो मध्य चरण का अमर राजा था, फिर भी इतना शक्तिशाली था कि वह जी डाउलों को मार सके।
जू क्विंग्याओ भी एक मध्य चरण के अमर राजा थे और वह इसके चरम चरण में थे। उसके पहले का आदमी भी एक मध्य चरण का अमर राजा था और उसने प्राचीन सम्राटों के पूरे शहर में अपने नाम की गूंज के लिए केवल एक ही दिन का उपयोग किया था। आप मुझे क्या जवाब देना चाहते हैं? आदित्य ने अपनी आँखें खोली और उसकी ओर देखा। तेज रोशनी से उसकी आँखें टिमटिमा उठीं क्योंकि वह कुछ अचंभित था। उनके सामने यह महिला निस्संदेह उन सबसे खूबसूरत महिलाओं में से एक थी जिन्हें उन्होंने कभी देखा था। उसके सुंदर फिगर पर उसके कपड़ों से पूरी तरह से ज़ोर दिया गया था। उसके पास एक निर्दोष चेहरा भी था जिसे केवल तेजस्वी के रूप में वर्णित किया जा सकता था। कृपान तलवार अमर राजा, मैं आपके साथ दांव पर चर्चा करना चाहता हूँ। क्या मैं इस योग्य नहीं कि तू बोल सके? जू क्विंग्याओ ने आदित्य की आँखों में टिमटिमाती रोशनी को देखा और उसकी मुस्कान और भी तेज हो गई। आदित्य ने चुपचाप विचार किया कि यह महिला कितनी सुंदर है। वह खड़ा हुआ और हंसा, तुम जैसी सुंदरता के साथ दाव पर चर्चा करना कितना उबाऊ होगा। हम रोमांस पर चर्चा क्यों नहीं करते, एक दूसरे के साथ छेड़खानी करते हैं और हवा, फूल, बर्फ़ और चंद्रमा के बारे में कविता बुनते हैं। क्या यह अधिक उत्कृष्ट नहीं होगा? कृपान तलवार अमर राजा को घूरते ही सभी के भाव तुरंत बदल गए। यह साथी वास्तव में दुस्साहसी था, जी डाउलों को मारने और यहाँ तक कि शब्दों से परीजू को चिढ़ाने के लिए पर्याप्त साहसी था। क्या ऐसा हो सकता है कि उसे पता नहीं था कि जू क्विंग्याओ कौन था? जू क्विंग्याओ कोई ऐसा व्यक्ति नहीं था जिसे आसानी से शब्दों से चिढ़ाया जा सके। एक बार एक शिखरवस्था वाला अमर राजा था जिसने ऐसा किया और उसका अंत अत्यंत दयनीय ढंग से हुआ। वास्तव में जू किंग्याओ को व्यक्तिगत रूप से कार्य करने की भी कोई आवश्यकता नहीं थी। जू किंग्याओ की निगाहें कठोर हो गईं। आदित्य को कुछ अजीब तरह से घूरने लगा। वह स्वाभाविक रूप से अपने आकर्षण के बारे में जानती थी। बहुत से पुरुष इसका विरोध करने में सक्षम नहीं होंगे और जो लोग उसकी पहचान के बारे में जानते थे, भले ही वे अपने दिल में उसकी प्रशंसा करते थे, फिर भी वे एक सम्मानजनक दूरी बनाए रखते थे, उसके प्रति कोई अनादर दिखाने की हिम्मत नहीं करते थे। हालाँकि यह कृपान तलवार अमर राजा वास्तव में उसके साथ रोमांस के बारे में बात करना चाहता था, उसके साथ इश्कबाजी करना और यहाँ तक कि हवा, फूल, बर्फ़ और चाँद के बारे में कविता बुनना चाहता था। उसकी आँखों में मुस्कान बेहद खूबसूरत थी। जो किंग्याओ ने आदित्य से बात की, बिल्कुल, हमारे पास स्पार क्यों नहीं है? यदि तुम मेरे विरुद्ध जीत जाते हो तो हम वही करेंगे जो तुम चाहते हो। मध्य चरण के चरम चरण में एक विशेषज्ञ के रूप में जू किंगयाओ कृपान तलवार अमर राजा के युद्ध कौशल के संबंध में बहुत उत्सुक थे। कुश्ती उसकी जिज्ञासा शांत करने का सबसे सीधा तरीका था। परी, मुझसे झूठ मत बोलो, ठीक है। अगर मैं तुम्हारे खिलाफ जीत जाता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि तुम कुल मिलाकर सात दिन और सात रात साथ दो, क्योंकि हम एक दूसरे के साथ फ्लर्ट करते हैं। आदित्य जू किंग्याओ को देखकर मुस्कुराया। उसकी ताकत का स्तर देखना चाहते हैं? भुगतान करने की कीमत कम नहीं होगी। यदि नहीं तो जब प्राचीन सम्राटों के शहर के लोग उसके साथ अभ्यास करना चाहते थे तो क्या वह उनकी सभी चुनौतियों को स्वीकार करने में बहुत व्यस्त नहीं होता?
जो किंग्याओ की आँखों में एक अजीब सी रोशनी चमक उठी, लेकिन उसके चेहरे पर फिर भी एक मुस्कान थी। अगर ऐसा है तो उसे कृपान तलवार अमर राजा की ताकत पर निर्भर रहना होगा। चूँकि परी यह चाहती है, यह सीट सम्मानपूर्वक पालन करेगी। परी, सावधान, वज्र पवित्र इच्छा के रूप में आदित्य के परिवेश में अचानक दौड़ दिखाई दी, उसे ढक लिया। शिखर चरण के मध्य चरण के अमर राजा की आभा जू किंग्याओ से निकली। वह आदित्य को देखकर मुस्कुराई और उस पर एक जेड जैसी उंगली उठाई। एक पल में आदित्य को ढंकते हुए पंखुड़ियों का एक खिंचाव दिखाई दिया। आदित्य पंखुड़ियों के इस समुद्र में फंस गया था। उनकी दृष्टि में जू क्विंगयाओ एक दिव्य युवती की तरह थी, जिसके हर कदम पर कमल खिलता था। उसके चेहरे पर उस खूबसूरत मुस्कान के साथ जैसे जैसे वह उसके करीब आती गई, उसका सुंदर फिगर नाचने लगा। उसकी सुंदरता वास्तव में किसी की आत्मा को मोहित करने के लिए पर्याप्त थी, उसके साथ प्यार में पागल हो जाना। आदित्य के चेहरे पर मुस्कान थी, चुपचाप उसके सामने सुंदर दृश्य को निहार रहा था। उसी समय उसने अपनी हथेली को फैलाया और एक सुनहरा वज्र ताड़ का प्रहार किया, जो सब कुछ कुचलने में सक्षम था। प्यारी गोरी और जेड जैसी उंगली वज्र की हथेली में घुस गई। छाप पर दरारें दिखाई देने से रन टूट गए। वह वास्तव में हथेली की छाप को चकनाचूर करने में सफल रही। इतना सुंदर भ्रम जो किसी को भी अपने भीतर डूब जाने देता है। वह प्यारी उंगली वास्तव में ऐसी शक्ति के लिए सक्षम है। फेरी, आपकी तकनीक वास्तव में उत्कृष्ट है। अतीत के सभी भ्रमों को देखते हुए आदित्य की आँखें सुनहरी चमक उठीं। पंखुड़ियों का समुद्र गायब हो गया, जो किंगयाओ बिल्कुल भी नहीं नाच रहा था। इससे पहले युद्ध में केवल अंतिम उंगली का प्रहार वास्तविक था, अत्यधिक अत्याचारी, जिसमें असीम शक्ति थी। यदि उसने स्वयं इसका अनुभव नहीं किया होता तो यह कल्पना करना बहुत कठिन था कि इतनी सुंदर और जेड जैसी उंगली में इतनी शक्ति होगी। साधारण अमर राजा निश्चित रूप से उससे मरेंगे। तो यह पता चलता है कि पहले का दृश्य जो किंगयाओ द्वारा किया गया एक भ्रम मात्र था। वह एक परम सुंदरी थी और वास्तव में मायावी तकनीकों में कुशल थी। उसका आकर्षण और उसकी सुंदरता भ्रमबलात्कार का हिस्सा थी, जिससे लोग आसानी से उसमें गिर जाते थे। आप वास्तव में बुद्धपद की तकनीकों में कुशल हैं, जो किंगयाओ की आँखें चमक उठीं। अधिक भ्रम प्रकट हुए, स्वयं के अनगिनत सिलहुटों ने क्षेत्र को भर दिया। अपनी उंगलियों से दबाते हुए प्रकाश की चकाचौंध भरी किरणें जिसमें अपार शक्ति थी, बाहर निकल सकती थी। जो किंगयाओ की असाधारण पृष्ठभूमि थी। उसके माता पिता अमर सम्राट थे। उसकी भ्रामक क्षमताएँ उसकी मां से विरासत में मिली थीं और जहाँ तक उस स्वर्ग की चकनाचूर करने वाली उंगली की बात है, यह उसके पिता द्वारा बनाई गई एक परम तकनीक थी। जब उस तकनीक की सीमा तक खेती की जाती थी तो उपयोगकर्ता स्वर्ग के गुंबद को चकनाचूर करने में सक्षम होता था। आदित्य अब भी मुस्कुरा रहा था। जो क्विंगयाओ उनके जैसे ही स्तर पर थे, उनकी भ्रामक तकनीकें उन्हें कैसे बेवकूफ़ बना सकती हैं? वह पालथी मारकर बैठा रहा, अपने स्थान से नहीं हिला, लेकिन उसके चारों ओर दौड़ने वालों का प्रकाश चमक में बढ़ गया। उनका शरीर स्वयं ही रनों की एक भव्य संरचना की तरह था, जो स्वर्ग के साथ एक था। वज्र की पवित्र इच्छा ने उसके शरीर को ढक दिया, जिससे कि उसके पास एक अविनाशी सुनहरा शरीर था। आदित्य में अधिक अंगुलियों के निशान फूटे, जिससे गड़गड़ाहट की आवाज़ें निकली क्योंकि स्वर्ण वज्र का शरीर चटकने लगा। जो किंगयाओ की ताकत असाधारण थी, लेकिन चूँकि वे एक ही स्तर पर थे, आदित्य को भरोसा था कि वह उनकी प्रतिद्वंद्वी नहीं होगी।
जू किंग्याओ ने देखा कि उसका हमला वास्तव में आदित्य के बचाव को तोड़ने में विफल रहा। तेज रोशनी से उसकी खूबसूरत आँखें चमक उठीं। यह कृपान तलवार अमर राजा वास्तव में जी डाउलों को मारने में सक्षम होने की अपनी प्रतिष्ठा पर खरा उतरा। उसकी ताकत उत्कृष्ट है और उसने जिस रक्षात्मक शक्ति का प्रदर्शन किया, वह सभी को चौंका देने के लिए काफ़ी थी। सैन्य पथ कोई दया नहीं करता है। क्या दाव पर चर्चा करना बहुत उबाऊ नहीं है? आदित्य मुस्कुराया। शिवालय की पवित्र इच्छा के रूप में उसका बाया हाथ फैला हुआ था और उसने सब कुछ दबा दिया। एक पल में जो किंगयाओ, जो पीछे हटना चाहती थी, ने भारी दबाव से उसकी गतिविधियों को बंद कर दिया। उसकी सुंदर आकृति सिकुड़ गई, लेकिन उसके पास स्वतंत्र रूप से संघर्ष करने का कोई रास्ता नहीं था। ऐसा लगा जैसे कोई अदृश्य विशाल पैगोडा उस पर दबाव डाल रहा हो। तो परी के लिए मेरे साथ फ्लर्ट करना अभी भी बेहतर है। आइए इसके बजाय प्यार के बारे में बात करें। आदित्य हंस पड़ा। अपने दाहिने हाथ से फैलाकर एक भयानक तलवार का इरादा बाहर निकला। अगले ही पल जू क्विंगयाओ ने महसूस किया कि उसका पूरा शरीर ठंडा हो रहा है, जैसे कि मृत्यु का देवता आ रहा हो। केवल अब उसे एहसास हुआ कि इस कृपान तलवार अमर राजा के साथ घनिष्ठ युद्ध में लड़ना केवल गाली देने के लिए कह रहा था। क्या ऐसा हो सकता है कि तुम वास्तव में मेरे जैसे सुंदर फूल पर बेरहमी से हमला करने को तैयार हो? जू किंगयाओ ने एक चमकदार मुस्कान बिखेरी, जो पूरी दुनिया को मंत्रमुग्ध करने में सक्षम थी। यहाँ तक कि आदित्य भी उसकी मुस्कान से कुछ दंग रह गए। सौभाग्य से उन्होंने सच्चाई की कला विकसित की और उनके पास एक शक्तिशाली इच्छा शक्ति थी। वह हंसते हुए प्रलोभन का विरोध करने में सक्षम था। मैं स्वाभाविक रूप से इतने सुंदर फूल को नष्ट करना सहन नहीं करूँगा। मैं केवल सात दिन और सात रातों के लिए परी के साथ प्यार के बारे में बात करना चाहता हूँ, बिना नींद या आराम के। जैसे ही उसने बात की, वह आगे बढ़ा और जू किंगयाओ पर अपनी उंगली से वार किया। हिंसक ऊर्जा मंथन ने उसके बचाव को नष्ट कर दिया, जिससे वह दर्द से कराहने लगी। उसके होठों से खून टपकने लगा और उसका चेहरा कागज़ की तरह पीला पड़ गया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? अनगिनत अमर राजाओं ने कदम रखा। जब उन्होंने देखा कि जू किंगयाओ घायल हो गया है तो उनका सारा आभामंडल बाहर निकल आया। हालाँकि इससे पहले कि वे कुछ कर पाते, उन्होंने केवल आदित्य के बाएँ हाथ को निकलते देखा, जो किंगयाओ को गले से लगा लिया, जिससे वह उसके खिलाफ झुक गई। जैसे ही उसकी उंगलियाँ जू क्विंगयाओ के चेहरे पर धीरे से सहलाने लगी, उसकी खुशबू फैल गई। हर कोई लापरवाही से आगे बढ़ना बंद करो। जैसे ही उनकी आवाज़ का स्वर फीका पड़ गया, वे अमर राजा जिन्होंने अपनी आभा बिखेर दी, सभी स्तब्ध स्तब्ध रह गए। उसके बाद उनकी आँखों से क्रोध के दहकते अंगारे झिलमिलाने लगे और वे आदित्य को घृणा की दृष्टि से देखने लगे। इस हरामी ने वास्तव में परी किंगयाओ के साथ ऐसा करने की हिम्मत की। जो किंगयाओ की सुंदरता बेजोड़ थी और कई अमर राजा उसका पीछा करना चाहते थे, यह दावा करते हुए कि वह उनके दिल की देवी है। हालाँकि अभी कृपान तलवार अमर राजा ने वास्तव में उसे गले लगा लिया। वह बस मौत को दावत दे रहा था। जो किंगयाओ के हाव भाव आखिरकार बदल गए। इससे पहले उनके चेहरे पर मुस्कान थी और उन्होंने हर बात मान ली क्योंकि उन्हें लगा कि स्थिति उनके नियंत्रण में है।
हालाँकि कृपान तलवार अमर राजा वास्तव में इतना अत्याचारी था और यहाँ तक कि उसके साथ स्वतंत्रता लेने का साहस भी किया। जू क्विंगयाओ वह किस तरह की पात्र थी? उसने पहले कभी इस तरह का इलाज नहीं झेला है। शू किंगयाओ ने मुक्त होकर संघर्ष करने की कोशिश की, लेकिन आदित्य ने अधिक बल का प्रयोग किया और उसे अपने करीब दबा लिया। उसकी उंगलियाँ अभी भी धीरे से उसके चेहरे को सहला रही थीं क्योंकि वह मुस्करा रहा था। परी, तुम नौ स्वर्गों से एक दिव्य के रूप में सुंदर हो। आपके साथ प्यार के बारे में बात करने में सक्षम होना इस दुनिया की सबसे आश्चर्यजनक बात होनी चाहिए। कृपान तलवार अमर राजा। मैं हूँ जू किंग्याओ, उसने आदित्य को डर महसूस कराने के लिए अपनी पहचान चिल्लाई। परी किंग्याओ, आपका नाम आपके व्यक्तित्व जितना ही सुंदर है। हालाँकि ऐसा नहीं लगता था कि आदित्य ने उसके बारे में सुना है। उसकी उंगलियाँ अभी भी धीरे से उसके चेहरे को सहला रही थीं। जू किंग्याओ ने शीतलता बिखेरी और कहा, कृपान तलवार अमर राजा, क्या तुम पागल हो गए हो? तुम मेरे साथ ऐसा व्यवहार करने का साहस भी करते हो? परी किंग्याओ, तुम किस बारे में बात कर रही हो? इससे पहले आप पहले ही मान चुके थे कि अगर मैं विजेता हूँ तो हम सात दिन और रात के लिए फ्लर्ट करेंगे और प्यार की बातें करेंगे। तुम्हारा मतलब है कि तुम समझौते को तोड़ने की योजना बना रहे हो? आदित्य ने अपनी भौहें टेढ़ी कर लीं। उसकी उंगलियाँ धीरे धीरे उसके चेहरे की रूपरेखा का पता लगा रही थीं और उसकी गर्दन को सहलाने लगीं। ऐसा लग रहा था कि उसकी उंगलियाँ और भी नीचे धंसने वाली थीं। जो किंग्याओ अकड़ गई, उसने हिलने की हिम्मत नहीं की। उसका चेहरा गर्म जल रहा था, शर्म और गुस्से का मिश्रण। वह उत्कृष्ट प्रतिभा और असाधारण पृष्ठभूमि वाली सर्वोच्च सुंदरता थी। वह जहाँ भी जाती, लोग उसका सम्मान करते। लेकिन आज वास्तव में कोई उसके साथ इस तरह का व्यवहार करने की हिम्मत कर रहा था, मौखिक और शारीरिक दोनों तरीकों से उसके साथ स्वतंत्रता ले रहा था। आसपास के विशेषज्ञ भौचक्के रह गए थे, वे कृपान तलवार अमर राजा को जू किंग्याओ के खुले में ले जाने के लिए देख रहे थे। पवित्र और निर्दोष परीजू वास्तव में इस आदमी द्वारा कलंकित होने वाली थी। क्या वह पागल हो गया है? उसने जी डाओलोंग को मारने का साहस किया और यहाँ तक कि परी किंग्याओ के साथ भी ऐसा करने का साहस किया। परी, बेहतर होगा कि आप ईमानदारी से इस सीट के लिए अपने वादे का सम्मान करें। क्या आप समझौते को तोड़ने की योजना बना रहे हैं? जैसे ही उसकी उंगलियाँ उसकी गर्दन के नीचे चलीं, आदित्य की आँखों में ठंडक आ गई। जो किंग्याओ हाँफ रही थी और उसका शरीर वास्तव में कांप रहा था। उसने एक घूंट पिया और उत्तर दिया, ठीक है, मैं सात दिन और रात के लिए अपनी वाचा का पालन करूँगी। आदित्य अचानक मुस्कुराया, जो ठंडक उसने पहले दी थी वह सब गायब हो गई। हालाँकि परी ऐसा करने के लिए बहुत इच्छुक नहीं लगती है। अब उसके दोनों हाथ उसकी जुड़वा चोटियों के क्षेत्र के पास थे। जो किंग्याओ पीला पड़ गया, लेकिन उसने अपने चेहरे पर मुस्कान ला दी। यह कैसे हो सकता? तो ठीक है, आदित्य ने हंसकर अपने घूमते हुए हाथों को पीछे खींच लिया। उसने जू किंग्याओ को आलिंगन में लिया और अपने सिलहूट की चमक के साथ वह आसमान में उड़ गया। परी किंग्याओ और मैं पूरे सात दिन और रात प्यार के बारे में बात करेंगे। आप लोग सबसे अच्छा है कि आप हमें बाधित न करें।
विदाई। इतना कहते कहते आदित्य खिलखिलाकर हंसता हुआ चला गया। अमर राजा सभी उसका पीछा करने के लिए हवा में उड़ने लगे। उनके चेहरे कागज़ की तरह पीले पड़ गए थे, जैसे उनका गुस्सा आसमान की ओर उठ गया हो। इस कृपान तलवार अमर राजा ने देवी को उनके हृदय में मलिन कर दिया था। यह कृपान तलवार अमर राजा बड़ी मुसीबत में पड़ने वाला है। उन अमर राजाओं में से कुछ जो अभी भी पीछे रह गए थे, ने अपना सिर हिला दिया। यह सही है। उसे शायद अब भी पता नहीं है कि जूक विंगयाओ कौन है। उसके साथ आज़ादी लेने की हिम्मत करना बस मौत को दावत दे रहा है। इसे भूल जाओ, उसने पहले ही इतनी परेशानी खड़ी कर दी है। जी डाओलोंग को मारना, प्रतिद्वंद्वी तलवार संप्रदाय के शिखरचरण के अमर राजा और ताइहुआ अमर राजवंश के कई विशेषज्ञों की हत्या करना। उसका कौन सा कर्म उसे परेशानी नहीं लाएगा? अभी यहाँ तक कि जू किंगयाओं को भी मिला दिया गया है। मूल रूप से ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे कृपान तलवार अमर राजा करने की हिम्मत नहीं करेगा। जो लोग उसके साथ परेशानी देखना चाहते हैं, वे कीमत चुकाने के लिए तैयार रहें। नर्जी डाउलों की तरह खत्म हो जाएँगे और महिलाएँ फेरी किंगयाओं की तरह खत्म हो जाएँगी। हाँ? क्या वह यहाँ प्राचीन सम्राटों के शहर में सभी अस्तित्वों को चुनौती देने की योजना बना रहा है? यहाँ जू क्विंगयाओ के कई प्रशंसक होने चाहिए और उनमें से एक असाधारण शक्तिशाली चरित्र है। वह आदमी शायद कृपान तलवार अमर राजा को नहीं बख्शेगा। हाँ? हालाँकि कृपान तलवार अमर राजा की प्रतिभा वास्तव में असाधारण है। यदि वह भविष्य में अमर राजा के राज्य की चरमवस्था में कदम रखता है तो वह इन सभी लोगों का मुकाबला करने में सक्षम हो सकता है। हालाँकि अभी उसकी साधना केवल अमर राजा साम्राज्य के मध्य चरण में है, वह उन लोगों के लिए एक महत्वहीन प्राणी के अलावा और कुछ नहीं है। इस बार जू किंगयाओ के साथ आज़ादी लेने का उसका कृत्य उस समय की तुलना में एक बड़ी गलती है, जब उसने जी डाओलोंग को मार डाला था। यह खबर जल्द ही पूरे प्राचीन सम्राटों के शहर में फैल गई। कृपान तलवार अमर राजा के नाम ने एक बार फिर बड़ी लहरें उठाईं, क्योंकि अधिक से अधिक लोग उसे जानते थे। जो किंगयाओ किस तरह का चरित्र था? वह इतनी प्रसिद्ध थी, लेकिन वास्तव में उसका फ़ायदा उठाया जा रहा था। यह कितना बड़ा मामला है? एक पल में अनगिनत प्रतिभाएँ एक अच्छा शो देखने के लिए इंतज़ार कर रही थीं। इस समय एक बेतरतीब प्राचीन महल की छत पर एक अमर राजा अपनी भव्यता का परिचय देते हुए ज़ोर से हंसा। इस बार वास्तव में कोई उस महिला के साथ स्वतंत्रता ले रहा है जिसका आप पीछा कर रहे हैं। आप अपना चेहरा कहाँ रख सकते हैं? हाँ हाँ हाँ। एक और सर्वोच्च चरित्र धीरे धीरे प्राचीन सम्राटों के शहर में घूम रहा था। उसने बहुत से लोगों को जूक विंग्याओं के बारे में बात करते हुए सुना, जब वह धीमी आवाज़ में बुदबुदाया, इस बार वह सर्वोच्च राजकुमार चरित्र इस कृपान तलवार अमर राजा से कैसे निपटेगा? चीज़ें दिलचस्प होती जा रही हैं। कृपान तलवार अमर राजा गायब हो गया और वह जू किंगयाओ को साथ ले आया। यह देखते हुए कि जू क्विंग्याओ कितनी सुंदर है, यहाँ तक कि लोग यह भी कह रहे थे कि वह निश्चित रूप से अहंकारी कृपान तलवार अमर राजा द्वारा दाग लगाई जाएगी। कोई पुरुष इतनी खूबसूरत महिला का फ़ायदा कैसे नहीं उठा सकता था जबकि उस पर उसका अधिकार था। उस कृपान तलवार अमर राजा ने भी उसके जैसे किसी का सीधे अपहरण करने का साहस किया। वह अभी और क्या करने की हिम्मत नहीं करेगा?
हालाँकि यह कृपान तलवार अमर राजा निश्चित रूप से इसके लिए था। इस बार यह अज्ञात था कि ऐसा करके उसने कितने लोगों को आहत किया। क्या वह वास्तव में प्राचीन सम्राटों के शहर में प्रत्येक अमर राजा का विरोध करने की योजना बना रहा था? बहुत तेज़ी से एक आवाज़ पूरे प्राचीन सम्राटों के शहर में फैल गई, जिसने कृपान तलवार अमर राजा को परी किंग्याओ को उसके सिर पर एक भी बाल छुए बिना सुरक्षित रूप से वापस भेजने के लिए कहा। अगर वह उसके साथ कुछ भी करने की हिम्मत करता है तो उसके लाखों टुकड़े कर दिए जाएँगे। यदि वह पश्चाताप करने को तैयार है तो उसे परी किंगयाओ को वापस भेजना होगा और उससे क्षमा की भीख मांगनी होगी। ऐसा करने से वह मौत से बच सकेगा। कृपान तलवार अमर राजा के लिए यह अंतिम मौका था। इस स्वर का स्वर अत्यंत अत्याचारी था। कृपान तलवार अमर राजा जैसे व्यक्ति के लिए एक साधारण आवाज़ उसे झटका नहीं दे पाएगी। केवल सबसे प्रत्यक्ष और अत्याचारी स्वर और शब्दों के चयन का उपयोग करके शायद उसे थोड़ा डराने में सक्षम होगा। हालाँकि इस समय आदित्य जू किंगयाओ को पहले ही एक दूरस्थ पर्वत श्रृंखला में ले आया था। प्राचीन सम्राटों का शहर बहुत विशाल था, विशेष रूप से इसके लिए तीसरा स्तर। यह एक पूरी दुनिया की तरह था। पहाड़ की चोटी पर शू किंगयाओ ने देखा कि आदित्य कदम दर कदम अपने करीब आ रहा है। उसका चेहरा पीला पड़ गया था, उसे उम्मीद नहीं थी कि आदित्य वास्तव में उसे इतनी दूर की जगह पर ले आएगा। क्या वास्तव में ऐसा हो सकता है कि उसकी कुछ दुर्भावनापूर्ण योजनाएँ थीं? उसने पहले कभी नहीं सोचा था कि उसके साथ, जो किंगयाओ के साथ ऐसा कुछ होगा। यदि आप मुझे रिहा करते हैं तो मैं आपको किसी भी शर्त का वादा कर सकता हूँ, बस अपनी शर्तों को सूचीबद्ध करें। आप क्या बदलना चाहते हैं? जू क्विंगयाओ ने बोलते हुए आदित्य को घूर कर देखा। मैं चाहता हूँ कि परी सात दिन और रात मेरे साथ रहे क्योंकि हम फ्लर्ट करते हैं और प्यार के बारे में बात करते हैं। आदित्य उसकी ओर देखकर मुस्कुराया। जू क्विंगयाओ कांप गया और एक कदम पीछे हट गया। यदि आप मेरे साथ कुछ भी करते हैं तो दुनिया कितनी विशाल है, इसके बावजूद आपके पास छिपने के लिए कोई जगह नहीं होगी। क्या ऐसा हो सकता है कि तुमने मेरा नाम पहले कभी नहीं सुना है? मेरे माता पिता दोनों अमर सम्राट हैं। यदि आप वास्तव में मेरे साथ वह करते हैं तो वे निश्चित रूप से कोई कसर नहीं छोड़ेंगे और आपको शिकार करने के लिए सभी तरीकों का उपयोग करेंगे। परी मेरे साथ मज़ाक कर रही होगी। मैंने जी डाओलोंग को मार डाला, उनके पिता वायलेट सम्राट एक शिखरचरण के अमर सम्राट हैं। मैं उससे डरता भी नहीं, मैं तुम्हारे माँ बाप की परवाह क्यों करूँ? जैसे जैसे वह उसके पास आता गया, आदित्य की मुस्कान फैलती गई। जो किंगयाओ पीछे हटते रहे। उसे यहाँ लाए जाने के बाद आदित्य ने वास्तव में उसकी खेती बंद कर दी। कृपान तलवार अमर राजा, आप कुछ पलों के आनंद के लिए लालसा क्यों करते हैं और इतने सारे शत्रु प्राप्त करते हैं? हम किसान हैं, दाव की खेती करना हमारी मुख्य प्राथमिकता है। सुंदरता केवल तैरते हुए बादलों की तरह है, जो आपके किसी भी लाभ के लिए अक्षम है। जो किंग्याओ की आवाज़ कमज़ोर हो गई क्योंकि उसने उसे मनाने की पूरी कोशिश की। खुशी के कुछ पलों की लालसा। सुंदरता हँसते हँसते आदित्य की आँखों में चमका गई। इस दुनिया में रहकर क्या हमें ऐसे काम नहीं करने चाहिए जिससे हमें खुशी मिले? हम स्वाभाविक रूप से दाव की खेती की उपेक्षा नहीं कर सकते, लेकिन सुख और आनंद को त्यागने की क्या आवश्यकता है?
वह पहले से ही जू किंगयाओ की तरफ़ आ गया और अपना हाथ बढ़ाया, उसे धीरे से उसकी कमर से लगा लिया। उसके चेहरे पर एक मुस्कान के साथ, परी किंगयाओ, क्या आपको नहीं लगता कि इस सीट ने जो कहा है, वह सही है? यह कुछ हद तक सही हो सकता है। हालाँकि प्राचीन सम्राटों के शहर में मेरे कई प्रशंसक हैं जो मेरा पीछा करना चाहते हैं और उनमें से बहुत सारे शिखर स्तर के अमर राजा हैं। सेनलो अमर साम्राज्य का एक युवराज है जो वास्तव में एक बेजोड़ चरित्र है और उसके अनुयायियों के रूप में कई अन्य सर्वोच्च विशेषज्ञ हैं। वह उन लोगों में से एक है जिनका अमर राजा के दायरे में कोई विरोधी नहीं है। सबसे मज़बूत अभिजात वर्ग में से एक है जो यहाँ शिखर पर खड़ा है। जी डाओलोंग उसके सामने एक चींटी की तरह है, इसलिए बेहतर होगा कि आप अपने कार्यों पर पुनर्विचार करें। क्या आप मुझे धमका रहे हैं? आदित्य ने जू किंगयाओ को अपने करीब दबाया, उस खूबसूरत चेहरे को घूरते हुए जो उससे कुछ ही इंच की दूरी पर था और उसके चेहरे पर थोड़ी शैतानी मुस्कान आ गई। मुझे मुक्त करें। जू क्विंगयाओ इस तरह से फ़ायदा उठाए जाने से पूरी तरह से घबरा गया था। इस कृपान तलवार अमर राजा की वासना की कोई सीमा नहीं थी और उसे बिल्कुल भी डर नहीं था। उसने जो भी कहा, उसे कोई परवाह नहीं थी। वह बस एक पागल आदमी था। अगर उसे पता होता कि उसका चरित्र ऐसा है तो वह कभी भी उससे विरोध करने की कोशिश नहीं करती। परी, तुम्हारी सुंदरता वास्तव में मेरे दिल को प्रसन्न करती है, मुस्कुराते हुए आदित्य का चेहरा और करीब आ गया। बोलने के बाद उसने जू किंगयाओ को बस छोड़ दिया और वापस पर्वत शिखर के किनारे पर आ गया और वहाँ पालथी मारकर बैठ गया। परी, तुम यहाँ चैट के लिए क्यों नहीं आती? जू किंगयाओ ने अपने दांत पीस लिए, लेकिन उसने इस आदमी को नाराज़ करने के डर से अवज्ञा करने की हिम्मत नहीं की। आदित्य कुछ ऐसा कर सकता है जिसका उसे पछतावा होगा। वह केवल आज्ञाकारी रूप से उसकी तरफ़ चल सकती थी। परी समारोह में खड़े मत हो। कृपया बैठ जाएँ, आदित्य बोला। जो किंगयाओ ने ठंडेपन से उसकी ओर देखा और अंत में उसके पास बैठ गया। परी, क्या तुमने महसूस किया कि भले ही मैं इतनी दूर जगह में हूँ, मेरे पीछे सम्राट का भाग्य अभी भी लगातार मज़बूत हो रहा है? आदित्य ने पूछा। सम्राट के भाग्य को यहाँ प्राचीन सम्राटों के शहर में नेति की संग्रहणीय मात्रा के रूप में माना जा सकता है। चूँकि आपके नाम ने प्राचीन सम्राटों के शहर को हिला दिया था, जिससे अधिक लोग आपके बारे में जानेंगे, आपकी प्रसिद्धि बढ़ेगी और बदले में भाग्य आप पर जमा होगा। भले ही आप दूर हो जाएँ, फिर भी आपका नाम वहाँ घूम रहा है, भाग्य पैदा कर रहा है। जो किंगयाओ ने जवाब दिया अच्छा ऐसा है। फिर सम्राट के भाग्य का क्या उपयोग? आदित्य मुस्कुराया। जो क्विंगयाओ ने देखा कि आदित्य अब उसके साथ स्वतंत्रता नहीं रखता था और इसलिए वह उसे जवाब देने में बहुत खुश थी। उसने उत्तर दिया, बहुत पहले से अफवाहें हैं कि एक नया युग आ रहा है। अमर राजा और सम्राट बड़ी संख्या में प्रकट होंगे क्योंकि उनमें से सबसे मज़बूत लोग वर्चस्व के लिए लड़ेंगे, दुनिया में हर किसी पर प्रभुता के अधिकार के लिए। यह प्राचीन सम्राटों के मार्ग को मान्य करेगा और इसलिए युग परिवर्तन के साथ शहर के नियम भी बदल गए। यह भी कहा जाता है कि जब सम्राट के भाग्य की ताकत एक निश्चित स्तर तक पहुँच जाती है तो वह व्यक्ति उन चीज़ों को देखने में सक्षम हो जाता है जिन्हें दूसरे नहीं देख सकते हैं और प्राचीन सम्राटों के शहर में दूसरों की इंद्रियों से छिपे हुए रहस्यों के संपर्क में आते हैं। परी, तुमने कहा था कि तुम्हारे माता पिता अमर सम्राट हैं।
उन्हें यहाँ कई रहस्य पता होंगे, है ना? क्या आपके लिए मेरे साथ कुछ जानकारी साझा करना ठीक है? आदित्य ने जू किंगयाओ को देखा। उसकी आँखों में मुस्कान के कारण जू किंगयाओ को कुछ घबराहट महसूस हुई, डर गया कि कहीं यह आदमी उसकी सुंदरता से मोहित न हो जाए और कुछ बेकाबू करने लगे। कुछ अफवाहें कह रही हैं कि प्राचीन सम्राटों का शहर इस जगह से उत्पन्न नहीं हुआ है, जिसमें अन्य अमर क्षेत्रों के दाव तत्वों की विरासत शामिल है। इसलिए पिछले युगों से लेकर अब तक हमारे दायरे के सभी प्रतिभाएँ इस जगह की ओर रुख करेंगी, जो उन्हें मज़बूत होने के लिए अच्छे भाग्य की तलाश करना चाहती हैं। जू किंग्याओ ने समझाया। इससे आदित्य की आँखें छलक उठीं। उम्मीद के मुताबिक काले अजगर ने उसे यही बताया था। प्राचीन सम्राटों के इस शहर का अन्य अमर लोगों से संबंध था। परी, क्या आप जानते हैं कि यहाँ एक काला अजगर है जो इस शहर की कानून ऊर्जा को नियंत्रित करता है? क्या आप जानते हैं कि वह कौन है? आदित्य ने पूछा। मेरे माता पिता के अनुमानों से प्राचीन सम्राटों का शहर वास्तव में एक शहर के रूप में एक दिव्य हथियार है। यह अपने स्वतंत्र स्थान पर स्थित है और ब्लैक ड्रैगन इसे नियंत्रित करने के लिए यहाँ भेजा गया दूत हो सकता है। यहाँ अन्य प्रकार के ताओ तत्व भी होने चाहिए। आदित्य की आँखें चमक उठीं। वास्तव में प्राचीन सम्राटों के शहर के बारे में बहुत सारे रहस्य थे। उसके बाद उसने अपनी आँखें बंद कर लीं और चुपचाप खेती करने लगा। जो किंग्याओ की आँखें चमक उठीं, वो चुपचाप पीछे हट गई, लेकिन आदित्य ने उसे रोकने के लिए कुछ नहीं किया। तभी उसने राहत की सांस ली। सात दिनों के बाद जू क्विंग्याओ की आँखों में अतियथार्थवाद का एक संकेत था। उसे उम्मीद नहीं थी कि कृपान तलवार अमर राजा ने वास्तव में उसे इतनी आसानी से रिहा कर दिया, केवल उसे समझौते के अनुसार सात दिन और रात के लिए उसके साथ रखा। इस अवधि के दौरान उसने उसके साथ कुछ भी नहीं किया, यहाँ तक कि उस पर नज़र भी नहीं डाली। यह ऐसा था जैसे उसका सुंदर चेहरा उसके लिए कुछ भी नहीं था। ऐसा लगता है कि कृपान तलवार अमर राजा ने पहले जो कुछ भी किया था, वह सिर्फ़ एक शरारत थी, जानबूझकर उसे चिढ़ा रहा था। हो सकता है यह उसे उत्तेजित करने की उसकी सजा थी। यह आदमी वह वास्तव में किस प्रकार का चरित्र है जुक्विंगयाओ की आदित्य के बारे में और भी उत्सुकता बढ़ गई। उसे अपनी सुंदरता पर बहुत भरोसा था, और यह सच है कि उसकी तुलना एक दिव्य युवती से की जा सकती थी। अनगिनत लोगों ने उसकी प्रशंसा की, और ऐसा कोई पुरुष नहीं था जो उसे नहीं चाहेगा। लेकिन यह कृपान तलवार अमर राजा स्पष्ट रूप से उससे डरता नहीं था और उसे अपमानित करने की परवाह नहीं करता था। यदि नहीं तो वह सार्वजनिक रूप से उसके साथ स्वतंत्रता नहीं लेता। हालाँकि जब उसने सोचा कि वह एक महिला के परिप्रेक्ष्य में सबसे भयानक अपमान सहेगी तो उस साथी ने वास्तव में उसे बिल्कुल नहीं छुआ। इससे जू किंग्याओ को थोड़ा अजीब लगा। हालाँकि उसे इसमें खुशी हुई, लेकिन वह अपने आकर्षण पर शक किए बिना नहीं रह सकी। अरे, क्या वह परी किंग्याओ नहीं है? किसी ने जू किंग्याओ को देखा जो अभी अभी शहर के इलाके में आया था। वह वापस आ गई है।
सात दिनों तक फंसी रहने के बाद वह स्पष्ट रूप से अधिक थकी हुई है। उनकी आँखों में एक अजीब सी रोशनी के रूप में कई निगाहें उस पर उतरीं। सात दिन और रात रोमांस और प्यार की बातें। कृपांतलवार अमर राजा ने इतनी खूबसूरत युवती का अपहरण कर लिया, क्या यह वास्तव में सिर्फ़ एक साधारण चैट के लिए था? जू क्विंगयाओ ने भीड़ की आँखों में एक अजीब सी रोशनी देखी, जैसे ठंडक ने तुरंत उसके चेहरे को ढक लिया। वह बेहोशी से अंदाज़ा लगा सकती थी कि ये लोग क्या सोच रहे हैं, और इससे उसकी अभिव्यक्ति भद्दी हो गई। उसने चलना जारी रखा और अधिक लोगों ने उसका सामना किया। हालाँकि हालाँकि उनकी आँखों में अभी भी आराधना देखी जा सकती थी, लेकिन अब वासना का एक संकेत भी था। अतीत में उनमें से कोई भी उसे इस तरह देखने की हिम्मत नहीं करता था। इससे संकेत मिलता है कि उनका मानना है कि कृपांतलवार अमर राजा ने उसके साथ कुछ किया था। परी किंगयाओ, क्या तुम ठीक हो? इस समय एक शानदार चरित्र जू क्विंगयाओ को घूरते हुए आया, जैसा उसने पूछा था। यह एक अमर सम्राट का पुत्र था। उनके पास असाधारण हैसियत थी और मैच के लिए एक मज़बूत खेती का आधार था। मैं ठीक हूँ, कृपांतलवार अमर राजा ने मेरे लिए चीज़ों को मुश्किल नहीं बनाया, जू किंगयाओ ने बात की। युवक की निगाहें चमक उठीं, लेकिन यह जू किंगयाओ की नज़रों से नहीं बचा। वह फिर भड़क गई, तुम मुझ पर विश्वास नहीं करते। मैं करता हूँ, उस युवक ने सिर हिलाया। आप स्पष्ट रूप से अभी भी मुझ पर शक कर रहे हैं, जू किंगयाओ की आवाज़ ठंडी हो गई। परी किंगयाओ, तुम इतनी उत्तेजित क्यों हो? उसे घूरते हुए युवक के मन में संदेह बढ़ गया। इस समय जू किंगयाओ का चेहरा बेहद भद्दा था। उसने फिर जवाब दिया, स्क्रैम, क्या मुझे आपको कुछ समझाने की भी ज़रूरत है? जैसे ही उसने बात की, वह सीधे चली गई। वह युवक अभी भी वहीं खड़ा था, उसकी मुट्ठियाँ भींची हुई थीं क्योंकि उसके भाव राख हो गए थे। कृपांतलवार अमर राजा, मैं तुम्हें अवश्य मार डालूँगा। जैसे जैसे उसके दिल में संदेह गहराता गया, उसकी आँखों में एक भयानक हत्या का इरादा टिमटिमाता गया। जो किंगयाओ के फिर से प्रकट होने से हर जगह अफवाहें उड़ने लगीं। यहाँ तक कि उस युवराज के अस्तित्व के लिए भी उनके मन में कुछ शंकाएँ थीं। वह वास्तव में क्रोधित था और कृपांतलवार अमर राजा को यह कहते हुए खबर फैला दी कि वह तुरंत उसे देखने आए। यदि कृपांतलवार अमर राजा ने प्रणाम किया और अपने स्वयं के खेती के आधार को अपंग कर दिया तो वह अपने मनहूस जीवन को बख्श देगा। इसके अलावा और भी कई शिखरचरण के अमर राजा और परम विशेषज्ञ थे, जिनका कहना था कि वे कृपांतलवार अमर राजा को अवश्य मारेंगे। इस अवधि के दौरान कृपांतलवार अमर राजा की प्रसिद्धि पूरी तरह से भड़क उठी। आदित्य ने एक अजीब घटना की खोज की। हालाँकि बहुत से लोग उससे नफरत करते थे, उसके पीछे सम्राट का भाग्य अभी भी मज़बूत होता जा रहा था। जहाँ तक शू किंगयाओ की बात है तो वो भी अपने दिल में चुपचाप आदित्य को कोस रही थी। यह निंदनीय हरामी। उसकी खुद की प्रतिष्ठा को इस तरह से नष्ट कर दिया गया। आदित्य ने शू किंगयाओ को रिहा करने के बाद गुप्त खंडहरों की खोज करते हुए प्राचीन सम्राटों के शहर के चारों ओर लक्ष्यहीन भटकते हुए क्षेत्र छोड़ दिया। प्राचीन सम्राटों का यह असीम विशाल शहर एक अलग आयाम है, जिसमें अन्य अमर क्षेत्रों से जुड़े होने की संभावना थी। यह कहने वाली आवाज़ें भी थीं कि युग बदल रहा है, जिसके परिणामस्वरूप यहाँ के नियम बदले जा रहे हैं।
यहाँ निश्चित रूप से कई गुप्त खंडहर छिपे हुए होंगे। आदित्य जंगल में सभी दिशाओं में घूमता रहा और कृपान तलवार अमर राजा स्वाभाविक रूप से धीरे धीरे बिना किसी निशान के गायब हो गया। इसलिए वहाँ लोग कह रहे थे कि कृपान तलवार अमर राजा ने खुद को दूर छिपा लिया था, अपना चेहरा दिखाने की हिम्मत नहीं कर रहा था। ऐसी अफवाहें भी थीं कि उन्होंने प्राचीन सम्राटों के शहर को छोड़ दिया था। वह जानता था कि उसने कितनी बड़ी गलती की है और परेशानी से बचना चाहता था। कई विशेषज्ञ उसे खोज रहे थे, उसे खत्म करना चाहते थे। वायलेट सम्राट के लोगों ने भी शहर में प्रवेश किया और खोज में भी शामिल हो गए। अभी यह अज्ञात था कि प्राचीन सम्राटों के शहर में कितने कृपान तलवार अमर राजा का जीवन चाहते थे। अभी आदित्य एक टूटे हुए हॉल में थे। उसके पीछे सम्राट का भाग्य बेहद भयानक था, वह शारीरिक रूप से बदलने वाला था, उसे अपने भीतर समेट लिया। इससे उसका पूरा अस्तित्व भाग्य द्वारा धन्य हो गया। उसकी टकटकी भयानक थी, उसकी आँखें तेज चमक रही थीं। इस हॉल को घूरने पर उसकी आँखें सभी भ्रमों को देखने में सक्षम प्रतीत होती थीं। वह देख सकता था कि यह प्राचीन हॉल एक बार कैसा दिखता था, राजसी और भव्य दीवारों पर सम्राटों की नक्काशी के निशान जिसमें सम्राट का इरादा था। उसने एक कदम आगे बढ़ाया और प्रवेश किया। उनकी दृष्टि में यह एक जीर्णशीर्ण हॉल नहीं था, बल्कि एक पूर्ण था। यहाँ युद्ध के निशान भी मिले हैं। सम्राट का इरादा बेहद मज़बूत है, उनके दिमाग में दौड़ते हुए जैसे ही उन्होंने चुपचाप उन्हें समझ लिया। जू क्विंगयाओ ने दावा किया कि सम्राट का भाग्य यहाँ प्राचीन सम्राटों के शहर में नीति की संग्रहणीय मात्रा है। ऐसा लगता है कि यह झूठा नहीं है। अगर मेरे पास सम्राट के भाग्य की इतनी बड़ी रकम नहीं होती तो मैं इस हॉल का असली रूप नहीं देख पाता। सम्राट के भाग्य का वास्तव में ऐसा अनूठा उपयोग है। कितना चमत्कारिक है। आदित्य चुपचाप बुदबुदाया। हालाँकि वह यहाँ अधिक समय तक नहीं रहे, फिर भी उनके द्वारा लड़ी गई प्रत्येक लड़ाई अत्यंत विनाशकारी थी। उनकी अनुकरणीय युद्ध उपलब्धियों के साथ उन्होंने सम्राट के भाग्य की जितनी राशि एकत्र की, वह स्वाभाविक रूप से बहुत अधिक थी। यहाँ काफ़ी समय बिताने के बाद ही आदित्य इस जगह को छोड़कर आगे बढ़े। कभी कभी वह दूसरों के अस्तित्व को महसूस करता था जो प्राचीन सम्राटों के शहर के भीतर प्राचीन खंडहरों की तलाश में जंगल में घूम रहे थे। एक दिन आदित्य एक विशाल खाली मैदान में पालथी मारकर बैठे थे और चुपचाप यहाँ की ऊर्जा को समझ रहे थे। उनके दिमाग में यह एक खाली मैदान नहीं था। उनकी आँखों के सामने एक तलवार के आकार की चट्टान थी और यह एक सर्वशक्तिमान तलवार के इरादे को विकीर्ण कर रही थी। एक दिन आदित्य एक पहाड़ के सामने आया। यह पर्वत उसके सामने चुपचाप खड़ा था, साधारण प्रतीत होता था। हालाँकि जब आदित्य के सम्राट के भाग्य का प्रकाश उस पर प्रक्षेपित हुआ तो वह देख सकता था कि पर्वत वास्तव में कांप रहा था। पहाड़ की तलहटी में एक उजाड़ आदिम जानवर रखा हुआ था, जो पहाड़ के दबाव से बंद था। जानवर दहाड़ रहा था और संघर्ष कर रहा था, जिससे भारी कंपन हुआ। इसे नग्न आँखों से नहीं देखा जा सकता था और केवल सम्राट के भाग्य से ही महसूस किया जा सकता था। यदि कोई इसे केवल देखता तो वे देखते कि यह स्थान एक साधारण पर्वत से अधिक कुछ नहीं था। एक दिन आदित्य एक समुद्र के सामने आया।
यह पूर्वी समुद्र नहीं था, बल्कि प्राचीन सम्राटों के शहर के भीतर एक महासागर था। मध्य क्षेत्रों में स्थित शहरी क्षेत्र के अलावा अन्य दिशाओं का अंतहीन विस्तार हुआ। यह आयाम जहाँ प्राचीन सम्राटों का शहर स्थित था, अतुलनीय रूप से विशाल था। आदित्य ने जितना खोजबीन की, उसे उतना ही ज़्यादा सदमा लगा। यह बिल्कुल अलग जगह की तरह महसूस नहीं हुआ। यह एक असीम रूप से विशाल और विशाल दुनिया की तरह था। सम्राट के भाग्य के प्रभाव को उधार लेकर आदित्य समुद्र में भयानक ऊर्जा को महसूस करने में सक्षम था। भीतर गहरे जलधाराओं का तीव्र मंथन भी प्रतीत हो रहा था। हालाँकि सम्राट के भाग्य की अपनी राशि को देखते हुए उन्होंने अभी भी महसूस किया कि वे चीज़ों को स्पष्ट रूप से समझने में असमर्थ थे। हो सकता है वह अपने बादशाह की किस्मत मज़बूत होने के बाद ही और देख पाएगा। इस अवधि के दौरान आदित्य बस जंगल के क्षेत्रों में घूमते रहे और कई अंतर्दृष्टि प्राप्त की। धीरे धीरे उन्हें पता चला कि इस दुनिया में वास्तव में कई चौंकाने वाले रहस्य हैं। काले अजगर ने कहा कि युग बदल गया है। जो किंगयाओ ने भी यही कहा था। यहाँ के नियमों में बदलाव ने आदित्य को महसूस कराया कि अतीत में यहाँ कुछ बड़ी घटना हुई होगी, जिसके कारण स्वर्गीय दाव पवित्र अकादमी का उदय हुआ और डेविल गॉड माउंटेन अवतरण हुआ, जिसने नए युग के पर्दे को अलग कर दिया। हालाँकि उन्होंने कई चमत्कारिक चीज़ें देखी, लेकिन आदित्य खेती करना नहीं भूले। जब भी उन्हें कोई अंतर्दृष्टि प्राप्त होती थी तो वे चुपचाप बैठकर उस पर विचार करते थे और उन्हें समझने की पूरी कोशिश करते थे। के लिए वह अपनी ताकत बढ़ाने, कानूनों की गहरी समझ हासिल करने और अलग अलग विशेषता ऊर्जाओं को बेहतर ढंग से फ्यूज करने के तरीके सीखने के अलावा और कुछ नहीं चाहता था। उसके पास अभी भी अंतर्दृष्टि थी जो उसने पूर्वी मकबरे से प्राप्त की थी और उसे पूरी तरह से पचाने के लिए और अधिक समय की आवश्यकता होगी क्योंकि उसने धीरे धीरे खुद को उन्नत किया। अनजाने में आदित्य पहले से ही प्राचीन सम्राटों के शहर में दो साल बिता चुके हैं। आज वह एक पर्वत शिखर पर आँखें बंद किए बैठा था। उनसे कानून की ऊर्जा निकली, जो दो साल पहले की तुलना में कहीं अधिक मज़बूत थी। कानूनों का प्रकाश उसके चारों ओर घूमता हुआ देखा जा सकता था, जो अधिक से अधिक देदीप्यमान हो रहा था। उनके हाथ की एक लहर के साथ क्षेत्र में एक सर्वोच्च दमनकारी प्रकट हो सकता है, जैसे कि गुनगुनाती आवाज़ शून्य को भर देती है। दमन की शक्ति को बढ़ाते हुए एक परम शिवालय प्रकट हुआ। यह पारदर्शी पगोडा असीम रूनिक लाइट के साथ परिचालित होता है, जो एक गठन के समान होता है, क्योंकि पवित्र इच्छा शक्ति भीतर से बढ़ती है, दमनकारी शक्ति को और मज़बूत करती है। इस समय पैगोडा एक सर्पिल में चारों ओर घूम रहा था, क्योंकि उसमें से प्रकाश की किरणें आकाश और पृथ्वी को घेर लेती थीं, जिससे असीम सर्वनाश हो सकता था। प्रकाश की किरणें आगे के पहाड़ों में फूट पड़ी, तुरंत उन सभी को समतल कर दिया, उस क्षेत्र को बदल दिया जो कभी पहाड़ों से भरा हुआ था, वापस समतल ज़मीन पर आ गया। वह पगोडा प्रकार की पवित्र इच्छा का उपयोग पगोडा कानून डोमेन बनाने के लिए आधार के रूप में कर रहा था, जिसे उसके दिव्य हाथी दमन डोमेन का गुणात्मक विकास माना जा सकता है।
वह दोनों को एक साथ मिलाने में सक्षम था, जिससे दमन की तीव्रता में वृद्धि हो सकती थी। यह कानून डोमेन उनके दुश्मनों के लिए एक जेल की तरह था, उन्हें बांधना और उनकी गतिविधियों को प्रतिबंधित करना अतीत में दिव्य हाथी कानून डोमेन की तुलना में बहुत मज़बूत था। इससे पहले जब वह लड़े तो उन्हें अपनी दमन शक्ति को बढ़ाने में सक्षम होने के लिए विशेष रूप से छोटे शिवालय को प्रकट करना पड़ा। अब वह केवल अपनी इच्छा के इरादे से दमन को तेज कर सकता था। इसके अलावा आदित्य ने अभी भी अन्य प्रकार की शक्तियों के बारे में अंतर्दृष्टि प्राप्त की। उन्होंने प्रयोग किया और उन्हें कुछ कानून गुण ऊर्जाओं के साथ फ्यूज करने की कोशिश की, जो उन्होंने खेती की, उन्हें अपनी सहज तकनीकों के भीतर विलय कर दिया, जिससे वे गुणवत्ता में वृद्धि करना चाहते थे और एक विकास प्राप्त करना चाहते थे। जितना संभव हो उतने प्रकार की ऊर्जा को समझना उसके लिए सबसे अच्छा होगा। विभिन्न प्रकार की कानून विशेषता ऊर्जा का उपयोग करके वह अपनी पहचान को और छुपाने में सक्षम होगा क्योंकि लोग पहचान सकते हैं कि वह कौन है यदि वह उसी का उपयोग करता रहे। इस समय क्षेत्र में कानून की ऊर्जा गायब हो गई क्योंकि सब कुछ अपनी सामान्य शांति में लौट आया। आदित्य उठ खड़ा हुआ और अपने सिलहूट की चमक के साथ वह इस जगह से चला गया। इन दो वर्षों में प्राचीन सम्राटों के शहर में कई परिवर्तन हुए। यहाँ अमर लोगों के और भी विशेषज्ञ थे, जिनमें उजाड़ पहाड़ों से बड़े राक्षसों की संख्या में वृद्धि भी शामिल थी। अभी यहाँ तक कि बाहरी दुनिया भी जानती थी कि प्राचीन सम्राटों के शहर में परिवर्तन हो रहे हैं और वहाँ बहुत सारे सौभाग्य मिल सकते हैं। चीजें प्राचीन सम्राटों के युग के समान हो सकती हैं क्योंकि शहर अतीत से शायद ही कभी देखी गई विरासत का उत्पादन करेगा। इसलिए अधिक से अधिक विशेषज्ञों ने यहाँ प्रवेश किया। इस समय कई प्रतिभाएँ एक निश्चित स्थान पर एकत्रित हुईं क्योंकि उन्होंने प्राचीन सम्राटों के शहर में परिवर्तनों पर चर्चा की और दांव के बारे में संकेत दिए। अभी प्राचीन सम्राटों के शहर में अमर राजा क्षेत्र के उन विशेषज्ञों के लिए जो शिखर पर खड़े हैं, उनके सम्राट का भाग्य वास्तविक ड्रैगन या प्राचीन फीनिक्स में बदल सकता है, एक भौतिक शरीर का निर्माण कर सकता है। कई प्राचीन खंडहर उनके सामने खुल गए और उन्हें वहाँ खेती करने की अनुमति मिल गई। वे केवल मजबूत और मजबूत होते जाएँगे और एक प्राचीन सम्राट बनने के मौके के लिए लड़ने का अवसर प्राप्त करते हुए जल्द या बाद में अमर सम्राट क्षेत्र में प्रवेश करेंगे। यह सही है, प्राचीन सम्राटों के शहर के नियम बदल गए क्योंकि कई प्राचीन खंडहर और गुप्त स्थान दिखाई दिए। हालाँकि केवल शक्तिशाली सम्राट के भाग्य वाले ही प्रवेश कर सकते हैं। कोई जितना मजबूत होगा, हमारे बीच की दूरी उतनी ही बढ़ेगी। शिखर पर खड़े लोगों के अलावा मुझे आश्चर्य है कि क्या कोई अन्य है जिनमें सर्वोच्च बनने की क्षमता है। परी किंग्याओ, यह अफवाह है कि वह युवराज आपकी प्रशंसा करता है। क्या आप जानते हैं कि वह वास्तव में कितना मजबूत है? कुछ ऐसे थे जो जू किंगयाओ के पूछने पर उनकी ओर मुड़े। अनगिनत निगाहें उस पर उतरीं। जू किंग्याओ की सुंदरता पौराणिक थी और उनकी प्रतिभा उत्कृष्ट थी। बहुत से लोगों ने अपने प्रश्नों को उस पर प्रोजेक्ट करना पसंद किया। मैं स्पष्ट नहीं हूं, जू किंगयाओ ने जवाब दिया। उसकी अभिव्यक्ति थोड़ी ठंडी थी। यह कहते हुए मैंने अचानक कुछ सोचा। उस राजकुमार ने उसे बाहर आने और माफी मांगने के लिए घुटने टेकने के लिए कहा और उसे मौत से बचाने के लिए तैयार है।
हालाँकि वह व्यक्ति अब तक प्रकट नहीं हुआ है, वह पहले ही प्राचीन सम्राटों के शहर को छोड़ चुका होगा। उस समय परी किंगयाओ का उस आदमी ने अपहरण कर लिया था। मुझे आश्चर्य है कि क्या आपके पास कृपान तलवार अमर राजा की ताकत का अनुमानित अनुमान है, जो किंगयाओ से पूछते ही आसपास की एक अमर महिला राजा मुस्कराई। देखते ही देखते कई लोगों के भाव बदल गए। क्या यह जानबूझकर जू क्विंगयाओ का मज़ाक उड़ाना नहीं था? दो साल पहले की उस घटना को जू किंगयाओ की प्रतिष्ठा पर धब्बा माना जा सकता है। अब भी कई लोगों का मानना था कि परी किंगयाओ की पवित्रता पहले ही छीन ली गई थी। यह महिला अमर राजा कोई और नहीं बल्कि उस युवराज की प्रशंसक थी। बहुत से लोग मन ही मन समझ गए कि यह अमर नारी राजा जानबूझकर ऐसा कर रही है। उम्मीद के मुताबिक शू किंगयाओ का चेहरा बदल गया। उसने विनम्रता से उत्तर दिया, बहुत मज़बूत, बिना किसी प्रयास के आपको मारने के लिए पर्याप्त मज़बूत। ओह, क्या यह ऐसा है? परी किंगयाओ उसे बहुत सम्मान देती है। फिर वह क्यों छिप गया? एक हारे हुए कुत्ते की तरह भागना। अभी प्राचीन सम्राटों के शहर में बहुत से लोग हैं जो उसे मारना चाहते हैं। क्या ऐसा हो सकता है कि परी किंगयाओ को उससे प्यार हो गया है? वह महिला अमर राजा भी सुंदर थी और उसका साधना आधार जू किंगयाओ जैसा ही था। उसे अपनी आवाज़ कम रखने का कोई मलाल नहीं था और इससे जू किंगयाओ के हाव भाव तेज़ी से भद्दे हो गए। यह अफवाह कि वह भाग गया है, वास्तविक नहीं हो सकता है। लेकिन अगर वह वह पराजित कुत्ता नहीं बनना चाहता है जो भाग गया है तो मैं उसे यहाँ मिलने पर निश्चित रूप से मार डालूँगा। जो किंगयाओ के एक युवा दिखने वाले प्रशंसक ने हिमाच्छादित लहजे में बात की। उनका साधना आधार अमर राजा साम्राज्य के शिखर स्तर पर था। मुझे भी ऐसा ही लगता है। बहुत से लोग सच्चाई को विकृत करना और चीज़ों को बढ़ा चढ़ाकर बताना पसंद करते हैं। वह केवल एक कायर है, लेकिन अगर वह यहाँ से भागा नहीं है और फिर से प्राचीन सम्राटों के शहर में प्रकट होने का साहस करता है तो वह शायद अधिक समय तक जीवित नहीं रह पाएगा। महिला अमर राजा हंसे। इस स्थान पर ऐसी प्रमुख शक्तियाँ होनी चाहिए जो कृपान तलवार अमर राजा से पहले नुकसान उठाती हैं, है ना? आप सब क्या सोचते हैं? दुख की बात है कि इस बूढ़े व्यक्ति के प्राचीन सम्राटों के शहर में आने से पहले ही वह भाग चुका है। यदि नहीं तो वह अब और कैसे जी पाएगा? तय हुआ अमर राजवंश के एक वृद्ध अमर राजा ने बात की। उनकी आभा विशाल और राजसी थी, जिसमें एक शक्तिशाली शक्ति थी। क्या अफसोस है कि वह इतनी तेज़ी से भाग गया। पैरागॉन स्वॉर्ड संप्रदाय के एक शिखरचरण के अमर राजा ने भी ठंडेपन से बात की। दो साल पहले आदित्य ने बहुत से विशेषज्ञों को नाराज़ किया था और वे सभी अमर लोगों की चरम शक्तियों से थे। क्या वह सच है? क्या तुम लोग इतने प्रभावशाली हो? इसी समय दूर से एक आवाज़ आई। आवाज़ की दिशा में नज़रें फेरते ही यहाँ सभी के भाव जम गए। उसके बाद उनके सारे शरीर अकड़ गए। उधर हवा में एक विशेषज्ञ धीरे धीरे उनकी ओर बढ़ रहा था। इस शख्स की पीठ पर तलवार और कृपाण है। यह स्पष्ट रूप से कृपाण तलवार अमर राजा की निशानी थी। इस आकृति को देखकर जो किंगयाओ की खूबसूरत आँखें जम गईं। उसके बाद उसने अपने दांत पीस लिए। यह हरामी वास्तव में अभी भी यहाँ प्रकट होने का साहस करता है। इसका मतलब यह होना चाहिए कि उसने प्राचीन सम्राटों के शहर को कभी नहीं छोड़ा था। यहाँ हर कोई उनकी महिमा का आनंद ले रहा है और आपके शब्द इतने प्रभावशाली हैं।
आप लोग वास्तव में उन लोगों से मिलते जुलते थे जो दो साल पहले मर गए थे। वे सभी इतने बेशर्म थे और उदात्त शख्सियतों की तरह अभिनय करना पसंद करते थे। हालाँकि अब वे लोग कहाँ हैं? आदित्य के चेहरे पर शैतानी मुस्कान थी। सबकी आँखें नम हो गईं। कितना घमंडी था यह आदमी। इसमें कोई शक नहीं था कि यह आदमी कृपान तलवार अमर राजा था। उसने वास्तव में प्रकट होने का साहस किया और यहाँ तक कि सभी को चुनौती देते हुए उन्हें उकसाया। मैं यहीं खड़ा हूँ। कौन मुझे मारना चाहता है? बोलते हुए आदित्य ने भीड़ पर अपनी दृष्टि डाली। उसकी आँखों में इन अमर राजाओं में से किसी के लिए भी कोई सम्मान नहीं था। यहाँ पर दाव की चर्चा करने वाले प्रतिभावान सभी आदित्य को घूर रहे थे। कई विकीर्ण शीतलता, उनकी हत्या का इरादा तीव्र। बेशर्म। यह कृपान तलवार अमर राजा बहुत घमंडी और बेशर्म था। वह वास्तव में सबके सामने ऐसे ही प्रकट हुआ और उनका मजाक उड़ा रहा था, उनसे पूछ रहा था कि कौन उसे मारना चाहता है। क्या उसने सोचा कि यहाँ कोई उसे मार नहीं सकता? यद्यपि उनका युद्ध कौशल अद्वितीय था और जी दोआलों को समाप्त करने के लिए पर्याप्त मजबूत था, यह स्थान आखिरकार कई विशेषज्ञों से भरा हुआ था, जिसमें कई सर्वोच्च शिखरचरण अमर राजा भी शामिल थे। कृपान तलवार अमर राजा केवल एक मध्यचरण था। वह यहाँ खड़े होकर और हर चीज की अवहेलना करके बहुत दुस्साहसी था। आप अभी भी प्राचीन सम्राटों के शहर में दिखाई देने का साहस करते हैं, एक ठंडी आवाज निकली। उसके बाद एक अत्यंत युवा दिखने वाला शिखरचरण का अमर राजा खड़ा हुआ। उसकी मुट्ठियां भींची हुई थीं और उसकी आँखें सीधे आदित्य को घूर रही थीं। आखिर आप हैं कौन? क्या तुम मुझसे बात करने के योग्य भी हो? आदित्य ने दबंग जवाब दिया। उस शिखर स्तर के अमर राजा की आभा आकाश में उठ गई। वह ठंडेपन से मुस्कुराया, ठीक है, मैं आज परी किंगयाओ का बदला लूँगा। उनका जीवन मेरा है, एक और आवाज निकली। बोलने वाला व्यक्ति कोई और नहीं बल्कि ताई हुआ अमर राजवंश के वृद्ध अमर राजा थे। उनकी आभा राजसी और विशाल थी, चरम सीमा तक भयानक थी। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन उसे मारता है। चूँकि वह आज यहाँ प्रकट हुआ है, यह पहले से ही नेति है कि वह निश्चित रूप से मरेगा। पैरागॉन तलवार संप्रदाय के एक अमर राजा की आँखें भयानक तीक्ष्णता से चमक उठीं जब उन्होंने आदित्य को देखा। हम में से कौन कृपान तलवार अमर राजा को मारने वाला है? नौ सम्राटों के अमर साम्राज्य के एक सर्वोच्च अमर राजा ने ठंडेपन से बात की। उसके बाद आदित्य ने अपने साम्राज्य से पाँच अमर राजाओं को मार डाला। यह मामला नौ सम्राटों के अमर साम्राज्य का अपमान था। अनगिनत आवाजें निकलीं, वे सभी कृपान तलवार अमर राजा को मारना चाहते थे। इससे भीड़ के सभी के चेहरे पर रुचि के भाव थे। जो लोग बाद में प्राचीन सम्राटों के शहर में आए, वे इसे लेकर अधिक उत्साहित थे। इस बंदे ने वास्तव में बहुत अधिक घृणा अर्जित की। लेकिन जब उन्होंने उसे पहले बोलते हुए सुना तो ऐसा लगा कि कृपान तलवार अमर राजा जानबूझकर जनता के गुस्से को भड़काना चाहता था। बस ये कुछ। इससे पहले क्या आप में से कई लोगों ने यह नहीं कहा कि मैं अपनी प्रतिष्ठा से मेल नहीं खाता और मुझे आसानी से मार सकता है? अभी मैं सबके सामने खड़ा हूं। आप लोग अब बात क्यों नहीं कर रहे हैं?
बेझिझक मेरे पास आओ। आदित्य ने अपनी निगाहें भीड़ पर टिकाईं, उनकी निगाहें क्षण भर के लिए उन अमर राजाओं पर रुक गईं जिन्होंने कहा था कि वे उन्हें पहले मारना चाहते थे, जिसमें वो अमर महिला राजा भी शामिल थी जो जू किंग्याओ के खिलाफ थी। तुम जैसे गंदे चरित्र को मारने से मेरे हाथ ही गंदे होंगे, उस अमर महिला राजा ने अभिमान से उत्तर दिया। वह एक अत्यंत गौरवशाली चरित्र है, जो एक अलौकिक आभा से युक्त, सुंदर और शिष्ट है। गंदा आदित्य की आँखों में तेज चमक आ गई। एक अमर राजा के चरित्र के रूप में आपको कोई शर्म नहीं है और परी किंगयाओ दागी है। क्या तुम काफ़ी गंदे नहीं हो? उस अमर राजा की आँखों में एक शीतलता थी। यहाँ तक कि आदित्य की निंदा करते समय भी वो जू किंगयाओ के घावों पर नमक छिड़कना नहीं भूली। हाँ हाँ हाँ। उस समय शू किंगयाओ चाहते थे कि यह सीट उनके साथ खेलती रहे और सात दिन और रात मेरे साथ रहने के लिए तैयार हो गए। अगर वह हार गए तो प्यार के बारे में बात करने लगे। कई लोग इसके गवाह बन सकते हैं। उसके बाद वाचा के अनुसार मैं उसे सात दिन और रात के लिए बाहर ले आया हूँ, इसमें ऐसी क्या अशुद्धता है? केवल वे ही गंदे मन वाले हैं जो मासूमियत का आभास बनाए रखते हैं, वास्तव में वे ही वास्तव में गंदे हैं। आदित्य ने स्पष्ट रूप से अमर महिला राजा का ज़िक्र करते हुए व्यंग्यात्मक ढंग से बात की। ढीठ आदित्य की ओर देखते ही उस अमर अमर राजा को क्रोध आ गया। गड़गड़ाहट आदित्य की आँखें अचानक से अतुलनीय रूप से तेज हो गईं। एक पल में उसकी तलवार का इरादा अंतहीन लहरों में बढ़ गया, उसकी इच्छा शक्ति सब कुछ नष्ट करने में सक्षम थी। उस अमर अमर राजा की आँखों से खून बहने के कारण अचानक वह चीख उठी। उसने अपनी आँखों को अपने हाथों से ढक लिया क्योंकि उसका शरीर पीड़ा से कांप रहा था। बूम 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 को देखकर आसपास के सभी विशेषज्ञ जल्दबाजी में पीछे हट गए क्योंकि वे सदमे से घूर रहे थे। यह महिला अमर राजा एक मध्यचरण अमर राजा विशेषज्ञ थी, फिर भी वह वास्तव में कृपान तलवार अमर राजा की एक नज़र से अंधी हो गई थी। क्या यह कुछ ज़्यादा ही भयानक नहीं था? कृपान तलवार अमर राजा वास्तव में कितना मज़बूत है? उसकी टकटकी मारने में सक्षम है। यह कौन सी आँख की तकनीक है? आदित्य को देखते ही सबका दिल दहल उठा। मैं ढीठ हूँ, आदित्य ज़ोर से हंसा और उसने आगे कहा, यहाँ कितने लोग हैं जो मुझसे द्वेष रखते हैं और मुझे मारने से नहीं हिचकिचाते। तुम कौन होते हो यहाँ बकवास करने की हिम्मत करने वाले, यह कहते हुए कि मैं एक हारा हुआ कुत्ता हूँ। तुम्हारे जैसे किसी के लिए जो दूसरों के बारे में उनकी पीठ पीछे बात करना पसंद करता है, मैंने तुम्हें सिर्फ़ सबक सिखाने के लिए अंधा कर दिया। आपके लौटने के बाद बेहतर होगा कि आप अपने आप पर विचार करें या आपके द्वारा बोली गई बकवास के कारण आप वास्तव में मारे जा सकते हैं। यह भुगतान करने के लिए बस एक छोटी सी कीमत है। आदित्य के शब्द कितने अत्याचारी थे। उसकी आँखों में बस कोई नहीं था। महिला अमर राजा को अंधा करने के बाद उसने अभी भी उसे कहा कि वह भागे और खुद पर विचार करे। आग उस अमर अमर राजा की पीड़ा और पीड़ा मिश्रित चीख निकली। उसने अमर राजा साम्राज्य के मध्य चरण तक साधना की, केवल वह स्वयं जानती है कि उसका मार्ग कितना कठिन था। हालाँकि उसके द्वारा बोले गए कुछ वाक्यों के कारण इस कृपान तलवार अमर राजा ने वास्तव में उसके साथ ऐसा किया। अभी उसने उसे जवाब देने की हिम्मत नहीं की। हालाँकि वह अंधी थी, फिर भी उसकी ताकत अभी भी थी।
जब तक उसके पास इस स्तर की शक्ति थी, तब भी संभावनाएँ बनी रहेंगी। अगर वह बकवास करना जारी रखती है तो कृपान तलवार अमर राजा उसे खत्म करने का फैसला कर सकता है। मैं तुम्हें एक लाख ब्लेड के कटने के साथ मरने का श्राप देता हूँ, उस अमर अमर राजा ने मन ही मन में विषैला श्राप दिया। यहाँ कितने विशेषज्ञ थे जो आदित्य को मारना चाहते थे। उन्हें निश्चित रूप से उसे इतनी आसानी से मरने नहीं देना चाहिए। क्या यह कृपान तलवार अमर राजा वास्तव में है? ऐसा लगता है कि जब उसने जी डाओलों को मार डाला था और बड़ी संख्या में चोटी की शक्तियों को नाराज़ कर दिया था तो उसने वास्तव में ऐसा किया था। वह एक ऐसा व्यक्ति है जो अपनी प्रतिष्ठा पर खरा उतरता है, वास्तव में एक भयावह व्यक्ति है। भीड़ के दिल चुपचाप सोचने लगे, फिर भी बेहद चौंक गए। उसकी एक दृष्टि से ही मध्य अवस्था का अमर राजा अंधा हो गया। यह बहुत भयानक था। आदित्य की पैनी निगाहें बरस पड़ी। जिन लोगों ने आदित्य का पहले ही अपमान किया, उन्होंने अपनी निगाहें फेर लीं, उनसे आँखें मिलाने की हिम्मत नहीं हुई। ऐसा लग रहा था कि वे सभी आदित्य से बदला लेने से डर रहे थे। इससे पहले क्या आप में से कई लोगों को यह नहीं लगता था कि मैं एक पराजित कुत्ते की तरह हूँ और प्राचीन सम्राटों के शहर से भाग आया हूँ? क्या तुम लोगों ने यह नहीं कहा था कि मुझे मारना आसान होगा? अभी कोई बाहर क्यों नहीं खड़ा है? आदित्य ने सब कुछ अनसुना करते हुए अहंकारपूर्वक कहा। उसकी नज़र एक युवा दिखने वाले अमर राजा की ओर पड़ी। यह अमर राजा युवा दिखाई देता था, लेकिन उसने वास्तव में कई वर्षों तक खेती की थी और अमर राजा साम्राज्य के चरम चरण में उसका खेती का आधार बहुत भयानक था। यह आदमी जू किंगयाओ के प्रशंसकों में से एक था। पहले उसने ही कहा था कि आदित्य एक हारा हुआ कुत्ता है और अगर शहर में उसका सामना आदित्य से हुआ तो वह उसे ज़रूर मार डालेगा। उस अमर राजा ने आदित्य को अपनी ओर देखते हुए देखा और जान गया कि इस युद्ध से बचने का कोई उपाय नहीं है। हालाँकि जब उन्होंने व्यक्तिगत रूप से आदित्य को अपनी शक्ति का प्रदर्शन करते हुए देखा, साथ ही उस अदम्य अहंकार को भी, तो वह पहले जैसा आश्वस्त नहीं रह गया था। हर कोई कृपान तलवार अमर राजा बस हमें उसकी आँखों में नहीं डालता है। चलो कार्रवाई करते हैं और उसे एक साथ मार डालते हैं। इस तरह के घृणित मैल के लिए प्राचीन सम्राटों के शहर के नायकों को एक साथ काम करना चाहिए और उसे मार डालना चाहिए। उस युवा दिखने वाले अमर राजा ने यह सुझाव दिया कि अन्य विशेषज्ञ उसके साथ मिलकर काम करें। हाँ हाँ हाँ, क्या बेशर्म साथी है। पहले तुम्हारे शब्द अहंकार से भरे हुए थे, मानो तुम्हारे सामने मैं निश्चित रूप से मर जाऊँगा। लेकिन अब आप वास्तव में यहाँ के अमर राजाओं को मुझ पर गिरोह बनाने के लिए राजी कर रहे हैं। और तूने ऐसी धर्ममय रीति से बातें भी की। क्या आप शर्म भी जानते हैं? आदित्य पागलों की तरह हंस पड़ा। वह बाहर निकल आया, उसकी हरकतें बिजली की तरह उस शिखरवस्था वाले अमर राजा की ओर बढ़ी। उसकी आँखें तेज तलवारों की तरह थीं, जो हर चीज़ को भेदने में सक्षम थीं। उनकी भौहों के बीच में एक तीसरा नेत्र प्रकट हुआ। बोलते हुए वे मुस्कुराए, मैं आपको इस सीट के स्वोर्डाई डोमेन का अनुभव कराऊँगा। जैसे ही उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, उसकी आँखें भयानक तलवार की रोशनी से चमक उठीं। उस शिखर स्तर के अमर राजा को केवल तलवार की एक लहर महसूस हुई जो उसकी ओर निशाना साध रही थी। वह विस्फोटक रूप से पीछे हट गया, लेकिन अगले ही पल उसका परिवेश तलवार की नज़र वाले कानून के क्षेत्र में बदल गया। यहाँ के अंदर तलवार के भंवर तेज़ी से घूमते हैं, चरम पर भयानक।
बूम उस शिखरवस्था वाले अमर राजा ने अपने कानून के क्षेत्र को मुक्त कर दिया। उनका कानून बहुत शक्तिशाली था, लेकिन उनके दिल में डर था। आदित्य अपने कानून के क्षेत्र को एक ही नज़र से प्रकट कर सकता था, उसे उसी तरह अपने अंदर फंसा सकता था। इस डोमेन के अंदर के भयानक हमले भी उस पर लगातार हमला करते रहे। क्या आप उन सभी को ब्लॉक कर सकते हैं? आदित्य ठंडेपन से मुस्कुराया। स्वोर्डाई कानून के दायरे में विनाशकारी तलवार को लहरों के बाद लहरों में भेजा जा सकता था। अचानक आदित्य की आँखों में एक तेज रोशनी चमक उठी और तलवार जैसी पवित्र तलवार तुरंत अपने प्रतिद्वंद्वी के दिमाग में घुस गई। उस चोटी मंच के अमर राजा को केवल एक अजय अजय तलवार का एहसास हुआ जो उसके ऊपर से फिसल रही थी। कचरा आदित्य दहाड़ा। उसके कानून के दायरे में उस शिखरवस्था के अमर राजा को सीधे मार दिया गया था। उसके शरीर में एक हज़ार छेद हो गए थे क्योंकि वह बुरी तरह मर गया था। यह उस शानदार आकृति को देखकर हर कोई आतंकित हो गया। आदित्य ने अपनी बाहों को अपनी छाती के सामने क्रॉस किया हुआ था। कृपाण और तलवार अभी भी उसकी पीठ पर बंधी हुई थी और म्यान से बाहर नहीं थी। केवल अपने कानून के क्षेत्र की ताकत से उसने सीधे एक शिखर स्तर के अमर राजा को मार डाला। वह युद्ध के देवता के समान था जो पृथ्वी पर उतर आया था। अमर राजा के स्तर पर इस तक पहुँचने वाले सभी पात्रों के दिलों में स्वाभाविक रूप से गर्व और अहंकार होगा। वे आसानी से यह नहीं सोचेंगे कि वे दूसरों से कमतर हैं। हालाँकि कृपान तलवार अमर राजा के बारे में अफवाहें बेतहाशा फैली, फिर भी कई शक्तिशाली अमर राजा थे जो आश्वस्त नहीं थे। उन्होंने महसूस किया कि कई अफवाहें अतिशयोक्तिपूर्ण थीं। लेकिन अब जब कृपान तलवार अमर राजा वास्तव में प्रकट हुए तो उन्हें आश्चर्य हुआ कि अफवाहें बिल्कुल भी अतिरंजित नहीं थीं। वास्तव में अफवाहें भी स्पष्ट रूप से कृपान तलवार अमर राजा की ताकत के बारे में नहीं बताती थीं और संकेत करती थीं कि वह वास्तव में कितना भयानक है। कृपान तलवार अमर राजा जो उनकी आँखों के सामने प्रकट हुआ, उनकी कल्पनाओं की तुलना में बहुत अधिक शक्तिशाली था। कोई आश्चर्य नहीं कि उसने अकेले आने का साहस किया और इतने सारे अमर राजाओं का सामना करने के बावजूद, उसकी आँखों में कोई नहीं होने के बावजूद वह अतुलनीय रूप से अहंकारी था। जो लोग पहले आदित्य को मारना चाहते थे, उन सबके चेहरे पर भारी भाव थे। ऐसा लगता है कि जिस व्यक्ति को वे मारना चाहते थे, वह अफवाहों के दावे से कहीं अधिक भयानक है। कृपान तलवार अमर राजा बिल्कुल अनर्गल था, सीधे वध में संलग्न था। क्या यह उनके स्वयं पर विश्वास के कारण था? पैरागोन तलवार संप्रदाय, नौसम्राट अमर साम्राज्य और अन्य शिखर शक्तियों के विशेषज्ञ सभी उनके द्वारा अवहेलना कर रहे थे। जो किंग्याओ ने आदित्य को देखा और उसके दिल में लहरें उठने लगीं। यद्यपि उसकी पृष्ठभूमि असाधारण थी और उसने पहले भी अनगिनत प्रतिभाओं का सामना किया है, वह कृपान तलवार अमर राजा जैसे निर्लज्ज व्यक्ति से कभी नहीं मिली थी। एक मध्यचरण अमर राजा भीड़ में घुस गया और सीधे शिखर चरण के अमर राजाओं को मार डाला। किसी को पता होना चाहिए कि यहाँ दस से अधिक विशेषज्ञ इकट्ठे हुए थे, जो सभी उसे मारना चाहते थे। यह आदमी बिल्कुल अधर्मी था, उसकी आँखों में कुछ भी नहीं था। कोई आश्चर्य नहीं कि उसने उस समय उसका अपहरण करने का साहस किया। अभी जो अमर राजा उसे मारना चाहते थे, उन्होंने तुरंत कार्रवाई नहीं की।
वे चुपचाप आपस में बातचीत कर रहे थे कि उन्हें आदित्य को कैसे मारना चाहिए। इस कृपान तलवार अमर राजा की ताकत बहुत भयानक थी। वह जी डाओलोंग को मारने में सक्षम था और प्रारंभिक चरण के शिखर चरण के अमर राजाओं को आसानी से समाप्त कर देता था। उसका युद्ध कौशल साधारण उत्तर चरण शिखर चरण अमर राजाओं के बराबर होना चाहिए। यदि यह एक बनाम एक लड़ाई थी तो किसी भी अमर राजा को भरोसा नहीं था कि वे कृपान तलवार अमर राजा को मार पाएँगे। तुम लोग अभी भी अभिनय नहीं कर रहे हो? क्या आप सभी इस बात पर चर्चा कर रहे हैं कि मुझे मारने के लिए सबसे अच्छा तरीका क्या है? आदित्य ने उन अमर राजाओं को मौन देखा तो ठंडी हँसी। चेहरे की परवाह करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस मेरे पास एक साथ आओ। कौन नहीं जानता कि तुम लोग कितने बेशर्म हो सकते हो? इतनी लंबी चर्चा करने की क्या ज़रूरत है? हर कोई, चूँकि वह इतनी बुरी तरह से मरना चाहता है, चलो उसे मारने के लिए मिलकर कार्य करें। हमें समय बर्बाद नहीं करना चाहिए और यह इसके लायक नहीं होगा अगर वह कार्रवाई करने से पहले हम में से किसी एक को मारने के लिए आगे बढ़े। अभी एक अमर राजा ने आखिरकार खुले तौर पर सुझाव दिया। आदित्य ने अपनी दृष्टि बोलने वाले अमर राजा की ओर घुमाई। बोलने वाले अमर राजा की आँखों में एक शक्तिशाली तेज के रूप में उसकी राक्षसी आँखें ठंडक से चमक उठीं। आँखों से लहूलुहान होने के कारण वह अमर राजा दर्द से कराह उठा। उसका शरीर बुरी तरह कांपने लगा। अगर तुम मुझे मारना चाहते हो तो कोई समस्या नहीं है। हालाँकि आप कार्य करने से पहले सबसे अच्छी तरह से सोचते हैं। आदित्य ने अपना हाथ लहराया जैसे कि तलवार की लहर टूट सकती है, जिससे उस अमर राजा के शरीर के माध्यम से कटा हुआ प्रकाश की एक भयानक किरण पैदा हो सकती है। जब अन्य विशेषज्ञों ने उसे बचाना चाहा तो वहाँ सिर्फ़ एक लाश पड़ी थी। आदित्य की हरकतें बहुत तेज थीं। एक टकट की और उसके हाथ की लहर के साथ। वह एक अजय शैतान की तरह था, उसे रोकने वाला कोई नहीं था। तुम वे अमर राजा आदित्य की ओर गुस्से से घूर रहे थे क्योंकि उनकी आँखें रक्तरंजित हो उठी थीं। मेरा क्या? मैंने तुम लोगों से पहले ही कह दिया था कि मेरे साथ गिरोह बना लो, क्या ऐसा हो सकता है कि मुझे किसी को मारने की अनुमति नहीं है और मुझे तुम लोगों द्वारा मुझे मारने का इंतज़ार करना चाहिए? क्या आपको लगता है कि मैं मूर्ख हूँ? आदित्य ने ठंडी सांस ली और एक कदम आगे बढ़ा। इस पूरे अंतरिक्ष को घेरते हुए उसका तलवार का साम्राज्य पराक्रम में तेज हो गया। तुम लोग हमला क्यों नहीं कर रहे हो? यदि हम सभी अभिनय शुरू नहीं करते हैं तो हम में से प्रत्येक एक एक करके मर जाएगा। कानून के दायरे में एक अमर राजा चिल्लाया। अमर राजाओं ने परस्पर एक दूसरे की ओर देखा। इससे पहले आदित्य ने उनसे कहा कि वे अभिनय करने से पहले अच्छी तरह से सोच लें। ज़ाहिर है, जो लोग उसे मारना चाहते थे, उनके लिए वह उन्हें मार डालेगा। उन लोगों के लिए जिन्होंने उसे मारने का प्रयास किया, लेकिन असफल रहे, मृत्यु ही एकमात्र अंत थी। चलो यह करते हैं। उसे मार दो पैरागॉन तलवार संप्रदाय के शिखरचरण के अमर राजा ने बात की। उसके बाद कई पैरागॉन तलवारें प्रकट हुईं और हवा में तैरने लगीं जैसे एक विशाल तलवार डोमेन दिखाई दिया, जिसने आदित्य को फंसा लिया। अपने लक्ष्य में धमाका करने की चाहत में आसमान से विशालकाय तलवारें बरस रही थीं। आदित्य के चारों ओर का स्थान तलवारों की जेल में तब्दील हो गया, जो उसे भीतर ही नष्ट करना चाहता था। हत्या के इरादे से भरी अनगिनत तलवारें आदित्य की ओर शूटिंग कर रही हैं।
पैरागॉन स्वॉर्ड संप्रदाय लंबे समय से कृपान तलवार अमर राजा के साथ एक मौत की शिकायत करता था। वे स्वाभाविक रूप से उसकी मृत्यु सुनिश्चित करना चाहते थे। जो भी हो, ये लोग सभी सर्वोच्च विशेषज्ञ और अत्यंत निर्णायक थे। आज्ञा सुनते ही सबने तुरंत आक्रमण किया और सम्मिलित हो गए। आक्रमण करना तय हुआ अमर राजवंश के उस पुराने अमर राजा ने भी कमान संभाली थी क्योंकि उसके अधीन विशेषज्ञों ने हमला किया था। तत्काल आदित्य की ओर हिंसक हमले हुए जैसे ही भयानक शाही मुहरें हवा में प्रकट हुई, प्रत्येक में अपार शक्ति थी। कृपान तलवार अमर राजा, वह इन दुश्मनों का सामना कैसे करेगा? दर्शक युद्ध के मैदान में तमाशा देखते रहे। कृपान तलवार अमर राजा अब एक खतरनाक तलवार निर्माण के अंदर फंस गया था। हज़ारों तलवारें और शाही मुहरें उसकी ओर फूट पड़ी, जिसमें भारी शक्ति थी। कृपान तलवार अमर राजा कितना भी मज़बूत क्यों न हो, इस समय कई दर्शक उसके लिए चिंतित थे। हालाँकि चूँकि वह इतने अहंकार से यहाँ प्रकट हुए और यहाँ तक कि प्रमुख शक्तियों के पात्रों को भी चुनौती दी, यह असंभव था कि वह यहाँ मृत्यु की अदालत में आए। उसके पास कुछ ट्रंप कार्ड होने चाहिए जिससे उसे ऐसा करने का विश्वास मिला। इस समय भीड़ की आँखों में कृपान तलवार अमर राजा का शरीर चकाचौंध करने वाली रोशनी से चमक उठा, क्योंकि उसके चारों ओर बेतहाशा दौड़ रहे थे। उसके शरीर का धीरे धीरे विस्तार हुआ क्योंकि उसके शरीर के भीतर भगवान के हाथ की शक्ति सक्रिय हो गई थी। जो कोई भी उसे देख रहा था, उसे लगा कि कृपान तलवार अमर राजा का कानूनों का शरीर एक अमर दिव्य शरीर के समान चमकदार था। कानूनों का एक शक्तिशाली निकाय क्या है? क्या उसका शरीर अधिकतम रूप से मज़बूत है? विशेषज्ञों के लिए भी जो अपने शरीर की साधना करते हैं, किसी की काया का इस हद तक मज़बूत होना असंभव है। उनका शरीर एक भव्य गठन, एक दिव्य शरीर की तरह है। आदित्य का शरीर स्वाभाविक रूप से शक्तिशाली था। युवावस्था से ही उन्होंने अपनी काया को निखारने पर ध्यान दिया है। उसके बाद उसके पास अपने शरीर को संयत करने के लिए fiend god body refinement art, god's hand और वज्र पवित्र इच्छा थी। अभी यह अकल्पनीय था कि उसका कानून कितना अत्याचारी था। हूँ। कई विशेषज्ञों ने गहरी सांस ली, यह बहुत चौंकाने वाला था। जब आदित्य के शरीर का विस्तार हुआ तो उनके लिए यह देखना और भी स्पष्ट हो गया कि यह कितना भयानक था। यह मानव शरीर कैसे हो सकता है? यह एक भव्य गठन, एक अजय दिव्य हथियार की तरह अधिक है। जब भयानक तलवारें और शाही मुहरें उस पर टकराईं तो गड़गड़ाहट की गड़गड़ाहट की आवाज़ सुनी जा सकती थी क्योंकि वे प्रभाव से बिखर गए थे। कानूनों का यह निकाय बहुत शक्तिशाली था, उजाड़ पर्वतों के उन बड़े राक्षसों के शरीर जैसा या उससे भी अधिक। उन लोगों के लिए जिनका इससे कोई लेना देना नहीं है। अब पीछे हटेंग ताई हुआ अमर राजवंश के शिखरचरण के अमर राजा से एक तेज आवाज़ निकली। तमाशबीन सब अमर राजा बहुत देर तक पीछे हट चुके थे। ऐसा लगता है कि यह लड़ाई जल्द ही तीव्रता के साथ भड़क उठेगी। आफ्टर शॉक्स अंतरिक्ष के एक विशाल क्षेत्र को घेर लेंगे। आदित्य को फंसाने वाला डोमेन एक तेज रोशनी के साथ चमक रहा था। ताइहुआ इमॉर्टल डायनेस्टी के सभी विशेषज्ञों ने शाही मुहरों का निर्माण किया। उन्हें एक टूटते हुए तारे की गति से आदित्य की ओर धकेलते हुए उसे दबाना और नष्ट करना चाहते थे।
हाँ हाँ हाँ। यहाँ इतनी सारी चरम शक्तियाँ, क्या ऐसा हो सकता है कि आपकी शक्तियाँ केवल इसी स्तर पर हों? क्या अधिक शक्तिशाली कानून डोमेन नहीं है? आदित्य पागलों की तरह हंस पड़ा। उसका शरीर अब एक हज़ार मीटर आकार का हो गया था और उसकी हँसी की ताकत से अंतरिक्ष कांपने लगा था। दूर से देखने वाले भी अपने शरीर में सिहरन महसूस कर रहे थे क्योंकि सदमे ने उनके दिलों को भर दिया था। यह कृपान तलवार अमर राजा बहुत ही अपमानजनक था, चरम शक्तियों के विशेषज्ञों को कचरा होने के लिए मज़ाक उड़ा रहा था। इससे पहले मुझे आपके संप्रदायों के कीड़ों को मारने के लिए अपने कानून डोमेन को खोलने की भी आवश्यकता नहीं थी। चूँकि आप लोगों में केवल इतनी ही ताकत है, मैं आप सभी को अपने दृष्टिकोण को व्यापक बनाने और इस सीट के डोमेन को स्पष्ट रूप से देखने का मौका देता हूँ। आदित्य अहंकार से हंस पड़ा। जैसे जैसे उनकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ती गई, उनके कानून के दायरे ने सभी को अपनी चपेट में ले लिया। पगोडा लॉ डोमेन पर दबाव डालते हुए यहाँ के पूरे स्थान को एक अकल्पनीय दबाव से भर दिया। उन मध्य अवस्था के अमर राजाओं को दबाव के कारण ज़मीन पर गिरना पड़ा, वे सीधे खड़े भी नहीं हो पा रहे थे। पगोडा लॉ डोमेन वाली भव्य संरचना के समान एक शानदार रनिक लाइट के साथ कवर किया गया था। उनके इस कानून डोमेन में प्राचीन सम्राट यी की अंतिम कला शामिल थी। भगवान के हाथ के सिद्धांतों का उपयोग तब किया गया जब उन्होंने इस कानून डोमेन की स्थापना की। पूर्वी मकबरे से पवित्र इच्छा के साथ साथ अन्य शक्तिशाली कानून गुणों के मिश्रण ने भी इसे प्रभावित किया, इसकी शक्ति को बढ़ाया। चोटी की शक्तियों के उन परम चरित्रों के लिए भले ही वे यहाँ हों, वे इस तरह के चौंकाने वाले डोमेन का उत्पादन करने में सक्षम नहीं हो सकते हैं। एक प्राचीन कहावत है कि यदि आप सुबह दाव की तलाश करते हैं तो आप शाम को एक खुश व्यक्ति मरेंगे। आज यह सीट आप लोगों को यह देखने देगी कि ऐसा क्यों है और एक अमर राजा वास्तव में कैसा होता है। तुम लोग अब भाड़ में जा सकते हो। आदित्य की आवाज़ आकाश से वज्र के समान थी। जैसा कि उन्होंने कहा, पैगोडा लॉ डोमेन पगोडा प्रकट किया जो प्रकाश की किरणों को विकीर्ण करता है, अपने दुश्मनों की ओर शूटिंग करता है। बीमों में से एक सीधे एक मध्य चरण के अमर राजा के शरीर में घुस गया, जो उसके माध्यम से छेद कर रहा था। वह अमर राजा दर्द से कराह उठा, खांसते हुए खून निकल आया क्योंकि उसके आंतरिक अंग भारी दबाव से टूट गए और वहीं उसकी मृत्यु हो गई। सभी दर्शक चरम सीमा तक चौंक गए थे, बस वे जो दृश्य देख रहे थे, उस पर विश्वास करने की हिम्मत नहीं कर रहे थे। यह बहुत आश्चर्यजनक था। वे सभी अमर राजा थे, लेकिन कृपान तलवार अमर राजा, जो केवल मध्य चरण में था, वास्तव में इस हद तक शक्तिशाली था। वह बस अजय था। उसके पीछे उसके सम्राट का भाग्य और भी उज्जवल हो गया। प्राचीन सम्राटों के शहर में लगातार भाग्य जमा हो रहा था। पगोड़ा कानून के क्षेत्र में कई अमर राजाओं को निराशा होने लगी। उन्होंने कल्पना नहीं की थी कि कानून का यह क्षेत्र इतना शक्तिशाली होगा। जब विनाशकारी शिवालय उन पर टूट पड़े तो उनके चेहरे पर आतंक भर गया क्योंकि वे सभी भीतर ही भीतर कुचले गए थे। अमर राजा साम्राज्य के चरम स्तर के नीचे के लोगों के लिए वे सभी एक के बाद एक मर गए, एक भी वार को झेलने में असमर्थ। आदित्य के समान स्तर का कोई भी व्यक्ति अपने कानून के क्षेत्र का बचाव करने में सक्षम नहीं था। यहाँ तक कि प्रारंभिक चरण के शिखर चरण के अमर राजाओं के लिए भी वे बुरी तरह से सहन कर रहे थे और उनमें से कुछ प्रभाव से खून की खांसी भी कर रहे थे। आदित्य ने अपने कानून के क्षेत्र में अमर राजाओं को ठंडा माना। चूँकि ये लोग उसे मार डालना चाहते थे, इसलिए उसे किसी प्रकार की दया दिखाने की आवश्यकता नहीं थी। अगर लोग उसका विरोध नहीं करना चाहते तो वह उनके लिए परेशानी खड़ी करने की पहल नहीं करता। लेकिन चूँकि सभी को लगता था कि धौंस जमाना अच्छा है तो नरम दिल होने की ज़रूरत ही नहीं थी। एक अभिजात वर्ग के लिए जो मध्यचरण के अमर राजा के राज्य के चरम चरण में पहुँच गया, कोई कायर कैसे हो सकता है? विरोध करने वाले सभी शत्रुओं का सहार करते हुए साहस के साथ आगे बढ़ना था। अपने हाथ की एक लहर के साथ एक दिव्य तलवार प्रकट हुई जब उसने एक प्रारंभिक चरण के शिखर चरण के अमर राजा पर वार किया। वह अमर राजा अब भी शिवालय की इच्छा का विरोध कर रहा था। जब तलवार का इरादा आगे बढ़ा तो उसके पास रोकने का कोई रास्ता नहीं था और एक ही वार से मारा गया। दुख की चीख के साथ निराशा से भरी उसकी आँखें अनिच्छा से आदित्य की ओर देखती रहीं, वह मरना नहीं चाहता था। जैसे ही तलवार की चीने वातावरण को भर दिया, आदित्य की तेज तलवार ने दिशा बदल दी। यहाँ उसे कौन रोक सकता था? जो किंगयाओ का दिल और भी तेज़ी से धड़क उठा, अतुलनीय रूप से चौंक गया। वह जानती थी कि आदित्य शक्तिशाली है, लेकिन उसे उम्मीद नहीं थी कि वह इतना शक्तिशाली होगा। इतना शक्तिशाली कि उसके शत्रु केवल निराशा ही महसूस कर सकते हैं। मध्य अवस्था के अमर राजाओं को छोड़कर कई शिखर चरण के अमर राजाओं को भी निराशा हाथ लगी। यदि कृपान तलवार अमर राजा चरममंच से टूट गया तो क्या कोई था जो अब भी उसे रोक सकता था? क्या ये लोग उसकी भव्यता को रोक पाएँगे? यह कृपान तलवार अमर राजा एक ऐसा चरित्र था जो प्राचीन सम्राटों के शहर में चरम पर खड़े उन सर्वोच्च प्रतिभाओं के खिलाफ होड़ करने के योग्य था। उनके पास शीर्ष पर पहुँचने की क्षमता थी, जो इस ब्रांड के नए युग में कुछ चकाचौंध करने वालों में से एक बन गए। स्वाभाविक रूप से शर्त यह थी कि वह तब तक जीवित होना चाहिए। इतने सारे विशेषज्ञों को अपमानित करने के बाद क्या वह वास्तव में अपनी चौंकाने वाली ताकत के बावजूद जीवित रह सकता है? शू किंगयाओ को ऐसा ही संदेह हो रहा था। मैं उससे कमतर हूँ। मैं अपने पूरे जीवन में पकड़ नहीं पाऊँगा। एक तमाशबीन अमर राजा ने आह भरी। इससे पहले वह भी यहाँ बेशर्मी से शेखी बघार रहा था और बहुतों के समान था, कृपान तलवार अमर राजा को मारना चाहता था। लेकिन अब यह कैसी विडंबना थी? यदि कृपान तलवार अमर राजा उसे मारना चाहता है तो यह एक चींटी को मारने जितना आसान होगा। यह सोचने पर उस अमर राजा ने क्षेत्र में मुड़ने और जाने से पहले जूकिंगयाओ पर एक नज़र डाली। वह स्पष्ट रूप से चिंतित था कि आदित्य उससे बदला लेने के लिए उसकी तलाश करेगा। यहाँ के बहुत सारे लोगों के मन में उस अमर राजा के समान विचार थे जो चले गए। इससे पहले ये सभी बेहद अहंकारी थे, यह कहते हुए कि वे आदित्य को ज़रूर मार देंगे। अभी जब उन्होंने युद्ध देखा तो आदित्य की शक्ति ने उन सभी को लाचारी का आभास करा दिया। कृपान तलवार अमर राजा को मारना चाहते हैं?
वे उसके लिए उसके जूते पोंछने के भी योग्य नहीं थे। इसलिए जो कृपान तलवार अमर राजा को मारना चाहते थे, उनमें से अधिकांश चुप हो गए। वास्तव में कई ऐसे थे जो चुपचाप चले गए। शायद उन्हें लगा कि उनके पास पीछे रहने के लिए कोई चेहरा नहीं है, या हो सकता है उनके पास पहले छोड़ने वाले अमर राजा के समान विचार हों। वे डरे हुए थे कि आदित्य उनके द्वारा बोले गए शब्दों के कारण बदला लेने के लिए उन्हें ढूंढ सकता है। जब वे विदा हुए तो अमर राजाओं का एक और जत्था यहाँ आया। ये नवागंतुक अपनी आँखों में सदमे और अविश्वास के साथ युद्ध को घूर रहे थे। सेबर स्वॉर्ड इमोर्टल एक बेजोड़ भव्यता बिखेर रहा था। यह आदमी कौन है? कुछ विशेषज्ञ ऐसे थे जो नए नए आए थे और उन्हें पता नहीं था कि आदित्य कौन है। कृपान तलवार अमर राजा, किसी ने उत्तर दिया। दो साल पहले उसने जी डाओलोंग को मार डाला और यहाँ तक कि परी किंग्याओ का अपहरण करने की हिम्मत भी की। क्या वह कृपान तलवार अमर राजा है? क्या वह मध्य चरण में नहीं है? वह इतना डरावना क्यों है? इतने सारे अमर राजाओं ने उसके साथ गैंगरेप किया, वे वास्तव में उसके द्वारा मारे गए थे। किसी ने चौंक कर कहा, हाँ, वह बहुत शक्तिशाली है। इससे पहले मैं अभी भी सोचता था कि अफवाहें अतिशयोक्तिपूर्ण थीं। लेकिन अब न केवल अफवाहें अतिशयोक्तिपूर्ण हैं, बल्कि उनकी सामग्री ने वास्तव में कृपान तलवार अमर राजा के कौशल के साथ न्याय नहीं किया। वह दिव्य शरीर के साथ केवल एक दानवस्तर का चरित्र है। एक व्यक्ति जिसने व्यक्तिगत रूप से लड़ाई देखी थी, वह वास्तव में समझ सकता था कि आदित्य कितना भयानक था। उस विशाल शरीर ने सब कुछ चकनाचूर कर दिया। पैगोडा लॉ डोमेन होने के कारण कोई भी उसके सामने खड़ा नहीं हो सकता था। उन अमर राजाओं में से कई जिन्होंने कहा कि वे उसे पहले मारना चाहते थे, सभी भाग गए थे। और जहाँ तक उन लोगों की बात है जिन्होंने इस लड़ाई में भाग लिया था, उन्हें इतने कम समय में सीधे कुचल दिया गया था। केवल दो सबसे मजबूत लेट फेज पीक स्टेज अमर राजा अभी भी जीवित थे। इन दोनों में से एक ताई हुआ अमर राजवंश का वृद्ध अमर राजा था और दूसरा नौ सम्राटों के अमर साम्राज्य का एक सर्वोच्च विशेषज्ञ था। रॉयल ड्रैगन सील मारो बूढ़ा दहाड़ा। जैसे ही उसका शरीर आदित्य के आकार का हो गया, उसकी दाढ़ी हवा में लहराने लगी। आदित्य के सामने खड़े होकर वे दोनों देवताओं के समान थे। एक चौंकाने वाला स्वर्गीय शाही दबाव उसके पास से निकला और जैसे ही सील का हमला हुआ, विनाशकारी शक्ति वातावरण में व्याप्त हो गई। उस शक्तिशाली शाही मुहर में टाइटैनिक की ताकत असली ड्रैगन के बराबर थी। दुनिया की हर चीज को हड़पने की चाहत में इसका तेजी से विस्तार हुआ। हाँ हाँ बूढ़े आदमी, तुम जल्द ही मर रहे हो, लेकिन तुम अभी भी इस सीट के खिलाफ लड़ने की हिम्मत करते हो। आदित्य अहंकार से हंसा और सबके दिलों में कृपान तलवार अमर राजा की छाप को और मजबूत किया। भविष्य में जब लोगों ने कृपान तलवार अमर राजा के बारे में उल्लेख किया तो वे सभी अत्याचारी कानून डोमेन के साथ मिलकर तलवार और कृपाण में उत्कृष्ट कौशल के साथ एक सर्वोच्च चरित्र के बारे में सोचेंगे। आदित्य ने तलवार से शानदार प्रहार किया। उसकी तलवार पानी की तरह बहती है, क्रोध की गर्जना के साथ विशाल तलवार क्षेत्र को हिला सकती है।
शाही ड्रैगन सील हड़ताल के प्रभाव से कांपने लगी। आदित्य के तलवार के हमले ने एक राक्षसी अजगर को सील के खिलाफ लड़ते हुए प्रकट किया, क्योंकि वे एक दूसरे के खिलाफ बार बार टकराते थे। तलवार की रोशनी ने सब कुछ नष्ट करना चाहा, क्रूरता से गोली मार दी। गड़गड़ाहट के साथ शाही ड्रैगन सील आखिरकार बिखर गई। गड़गड़ाहट पीछे से एक शक्तिशाली मुक्का हवा के माध्यम से प्रकाश की एक किरण पैदा करता है, जो आदित्य की ओर विस्फोट करता है। यह मुक्का एक मानव सम्राट प्रेत ने उड़ाया था। प्रेत साकार होने वाला था और नौ सम्राटों के अमर साम्राज्य के शिखरचरण के अमर राजा की धर्म मूर्ति की तरह था। ये दो सबसे शक्तिशाली अमर राजा जो बने रहे, दोनों अब आदित्य के समान आकार के थे क्योंकि उन्होंने युद्ध किया। एक के बाद एक हमले शुरू किए। कृपान तलवार अमर राजा को मारने के लिए कोई खर्च नहीं किया। यदि आदित्य नहीं मरते तो वे ही मरते। तुम लोग, क्या तुम दोनों को शर्म नहीं आती? आदित्य ने ठंडेपन से व्यंग्य किया। उसने ताड़ के हमलों को नष्ट कर दिया क्योंकि एक विशाल शैतान ताड़ के निशान ने आकाश को मिटा दिया, सब कुछ चकनाचूर कर दिया। पगोड़ा का दबाव उनके दुश्मनों पर विनाश की किरणें बरसाते हुए उन पर लगातार बरसता रहा। दो शक्तिशाली शिखरचरण अमर राजाओं को विरोध करने के लिए अपनी अधिकतम शक्ति का उपयोग करना पड़ा। यदि उनके साधना आधार थोड़े कम होते तो वे युद्ध के मैदान में मरते हुए अन्य लोगों के समान ही होते। दस हज़ार सील तय हुआ अमर राजवंश का वह बूढ़ा अमर राजा दहाड़ा। उनका कानून क्षेत्र और भी अधिक तीव्र प्रकाश से चमक उठा, सभी दिशाओं को रोशन कर रहा था, एक अत्याचारी आभा के रूप में कई मुहरों को प्रकट कर रहा था। बूढ़े साथी, यह बेकार है। इस सीट के सामने एक कमज़ोर डोमेन चूसना वास्तव में कुछ भी नहीं है। आदित्य ठंडेपन से बोला, पैगोडा पवित्र उन सभी को कुचलते हुए मुहरों की ओर जाएगा। उसने एक बड़ा कदम आगे बढ़ाया और घमंड से बोला, मैं अब तुम्हारे साथ नहीं खेलूँगा। इस सीट को आपको अपने रास्ते पर भेजने दें। जैसे ही उसकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, उसकी आँखों में बिजली चमक उठी जैसे कि तलवार का एक भयानक विस्फोट बूढ़े आदमी की ओर बढ़ा। बूढ़े व्यक्ति ने स्वाभाविक रूप से लंबे समय तक अपनी रक्षा के लिए अपनी कानून ऊर्जा का उपयोग करते हुए अपना बचाव किया था। जब तलवार का इरादा उसकी ओर गिरा तो वह वास्तव में बूढ़े व्यक्ति की रक्षा को तोड़ने में विफल रही। आदित्य की आँखों में एक ठंडी मुस्कान आ गई। उसके हाथ में तेज तलवार लहरा रही थी, जिससे तलवार क्यूई की नदियाँ बन रही थीं, जो अदम्य गति के साथ आगे बढ़ रही थीं। इस क्षण उस बूढ़े व्यक्ति ने स्वप्न दृश्य में प्रवेश करते ही स्वयं को भ्रम में डूबा हुआ महसूस किया। लानत है, लेकिन जैसा कि शिखरवस्था के अमर राजा से अपेक्षा की जाती है, बूढ़े व्यक्ति की इच्छा अत्यधिक शक्तिशाली थी और उसने सपनों के दृश्य से मुक्त होकर संघर्ष करते हुए एक पल में कुछ गलत पाया। क्यों नदियों की तलवार ने आखिरकार उसकी कानून ऊर्जाओं के संरक्षण को तोड़ दिया। वह ज़ोर से दहाड़ता है और एक शक्तिशाली दबाव का अनुभव करता है। लेकिन अभी उसने केवल आदित्य की ठंडी आँखों को भ्रमपूर्ण प्रकाश की किरणें बिखेरते देखा। क्षण भर बाद बूढ़े व्यक्ति का शरीर तन गया और उसके दिमाग में एक भयानक दृश्य दिखाई दिया। आदित्य के हाथ में एक गहरा काला प्राचीन हलबर्ड था जो उसके सिर की ओर चुभ रहा था। आत्मा पर हमला बूढ़े आदमी का दिल हिंसक रूप से कांप उठा।
क्या यह कृपान तलवार अमर राजा अभी भी एक मानव था? न केवल उसके भौतिक आक्रमणों और शारीरिक रक्षा को इतने भयानक स्तर तक विकसित किया गया है, बल्कि वह वास्तव में आत्मिक आक्रमणों में भी कुशल था। किसी की साधना जितनी मज़बूत होगी, स्वाभाविक रूप से उसकी आत्मा की ऊर्जा उतनी ही मज़बूत होगी, जिससे उसे एक उच्च आत्मिक सुरक्षा मिलेगी। हालाँकि इस समय इस शिखर स्तर के अमर राजा को अपनी आत्मा कांपती हुई महसूस हुई। वह मृत्यु के देवता को अपनी ओर इशारा करते हुए महसूस कर सकता था। भाड़ में जाओ, उसकी आत्मा के भीतर एक दहाड़ गूंज उठी। वह आदित्य के प्राचीन परशु के रूप में अपनी आत्मा की ओर चुभते हुए गूँगा हो गया। उन्होंने अपनी आत्मा की रक्षा के लिए अपनी सारी अमर ऊर्जा का उपयोग करते हुए सहज रूप से प्रतिक्रिया व्यक्त की। जैसा कि वह ऐसा कर रहा था, आदित्य वास्तव में पहले ही अपनी तलवार से काट चुका था, इस अंतिम चरण के शिखर चरण के अमर राजा का सिर काट रहा था। यह सब कुछ बहुत ही कम समय में हुआ। समय की इस अवधि के दौरान नौ सम्राटों के अमर साम्राज्य के सर्वोच्च स्तर के अमर राजा स्वाभाविक रूप से इस अवसर को नहीं चुकेंगे। उसने एक भयानक सम्राट की तलवार उठाई, जो अपनी पूरी ताकत से आदित्य के अविनाशी शरीर की ओर जा गिरी। आदित्य का शरीर सुनहरी वज्र की रोशनी से जगमगा रहा था, उस स्लैश की शक्ति का विरोध कर रहा था। लेकिन फिर भी आदित्य मारपीट के बल से घायल हो गया। उसके शरीर पर चोट के निशान देखे जा सकते हैं। यह भी पहली बार था जब आदित्य चोटिल हुए थे। हालाँकि इस चोट ने वास्तव में दर्शकों को ठंडी हवा में सांस लेने का कारण बना दिया, क्योंकि वे उनकी आँखों में आतंक के साथ घूर रहे थे। वह एक अंतिम चरण के शिखर चरण के अमर राजा का चौतरफा हमला था, फिर भी इसने आदित्य को केवल थोड़ा घायल किया, उसे मारने में पूरी तरह से विफल रहा। क्या यह वास्तव में मध्य चरण के अमर राजा के पास रक्षा थी? क्या कृपान तलवार अमर राजा शक्तिशाली दिव्य कवच का एक सेट पहने हुए था? उनका अनुमान गलत नहीं था, आदित्य ने दिव्य कवच का एक सेट पहना था जो उनके शरीर के साथ जुड़ा हुआ था। यह कवच अमर शहर के पूर्वी मकबरे में बनाया गया था। यदि यह इस कवच के लिए नहीं होता तो उसकी चोटें निश्चित रूप से बहुत अधिक भारी होती। आखिरकार वह अंतिम चरण के शिखर चरण के अमर राजा द्वारा किया गया चौतरफा हमला था। यह शक्तिशाली कैसे नहीं हो सकता? हालाँकि इस रक्षात्मक कवच ने वास्तव में आदित्य की रक्षा को बहुत अधिक बढ़ावा नहीं दिया। वज्र के सुनहरे शरीर के कारण उसकी रक्षा अपने आप में पहले से ही बेहद भयानक थी, जिसे उसने भगवान के हाथ के सिद्धांतों से और मज़बूत किया। वज्र पवित्र इच्छा के साथ उसकी रक्षा कैसे मज़बूत नहीं हो सकती है? साधारण अमर राजाओं को मूल रूप से अपने बचाव को तोड़ने के बारे में सोचने की भी ज़रूरत नहीं थी। नौ सम्राटों के अमर साम्राज्य से वह शिखरचरण का अमर राजा भी स्तब्ध रह गया। उन्होंने स्पष्ट रूप से यह उम्मीद नहीं की थी कि उनकी ऑल आउट स्ट्राइक से आदित्य को थोड़ी चोट ही लगेगी। जब आदित्य ने ताइहुआ अमर राजवंश के शिखर चरण के अमर राजा को समाप्त किया तो उसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा और वह वास्तव में पीछे हट गया। वह बता सकता था कि इस राक्षस को हराने के लिए उसके पास कोई रास्ता नहीं था, इस तथ्य के बावजूद कि उसकी खेती एक स्तर ऊँची थी। अच्छा नहीं। वह पहले ही युद्ध के सभी इरादे खो चुका है, वह अब भी कृपान तलवार अमर राजा जैसे चरित्र के खिलाफ कैसे खड़ा हो सकता है?
भीड़ ने आह भरी। ये दो शक्तिशाली देवचरण शिखरचरण अमर राजा दोनों बेकार थे, आदित्य के खिलाफ जीतने में असमर्थ थे। वास्तव में नौ सम्राटों के अमर साम्राज्य का यह अमर राजा वास्तव में भागने की तैयारी कर रहा था। इससे कोई बहुत अच्छी तरह कल्पना कर सकता है कि कृपान तलवार अमर राजा कितना भयानक है। जैसा कि अपेक्षित था, जैसा कि सभी दर्शकों ने भविष्यवाणी की थी, चूँकि उस अमर राजा का अब युद्ध करने का इरादा नहीं था, वह आदित्य के खिलाफ कैसे जीत सकता था। इसके अलावा वह आदित्य के कानून के दायरे में भी था। कुछ ही समय बाद नौ सम्राटों के अमर साम्राज्य का वह शिखरचरण अमर राजा भारी रूप से घायल हो गया था। आदित्य ने अपने हाथ से पकड़ लिया, अपने प्रतिद्वंद्वी के सिर को पकड़ लिया और वह उन्मत्त रूप से हंसा, मुझे मारना चाहते हो? क्या तुम लोग इसके लिए तैयार हो? बोलते ही उसने जोर से सिर कुचल दिया। एक विस्फोटक ध्वनि के रूप में एक और शिखरचरण अमर राजा की मृत्यु हो गई। इस दृश्य को देखकर अनायास ही कईयों के हृदय कांप उठे। उन दर्शकों के लिए जो दूर से देख रहे थे, जिनमें प्रमुख शक्तियों के विशेषज्ञ भी शामिल थे, जिनके लोग मारे गए थे, उनमें से किसी ने भी इस समय बाहर निकलने की हिम्मत नहीं की। यदि वे वास्तव में बाहर कदम रखते हैं तो उनके लिए मृत्यु ही एकमात्र मार्ग होगा। वे इस कृपान तलवार अमर राजा को मारने के लिए केवल अपने संप्रदायों और कुलों के सबसे मजबूत सर्वोच्च विशेषज्ञों की तलाश कर सकते थे, जो वर्तमान में प्राचीन सम्राटों के शहर में हैं। क्या अब भी कोई है जो मुझे मारना चाहता है? अपने विरोधियों को खत्म करने के बाद आदित्य की नजर भीड़ पर पड़ी। किसी की हिम्मत नहीं हुई जवाब देने की। उसके पीछे सम्राट का भाग्य अधिक से अधिक भयानक होता गया। इस बार आदित्य दबंग दिखाई दिए और सभी प्रतिरोधों को कुचल दिया। ऐसा करने का मुख्य उद्देश्य अधिक सम्राट के भाग्य को संचित करना था। वह हर किसी का विस्मय और सम्मान चाहता था, जिससे प्राचीन सम्राटों के शहर में हर कोई उससे डरता था। तभी उसके बादशाह का भाग्य लगातार मजबूत होता जाएगा। आखिरकार सम्राट का भाग्य यहाँ कई गुप्त स्थानों और प्राचीन खंडहरों को खोलने की कुंजी था। अगर अभी भी ऐसे लोग हैं जो मुझे मारना चाहते हैं तो अभी बोलें, आदित्य ठंडे अहंकार के साथ बोला। उसका शरीर अपने मूल आकार में वापस आ गया। उसके बाद अपने सिलहूट की एक चमक के साथ वह हवा में उड़ गया और इस क्षेत्र को छोड़ दिया। हूं, वह अंत में चला गया। यह कृपान तलवार अमर राजा बहुत भयानक है। हाँ, इस तरह के चरित्र के लिए जब तक कि उसका प्रतिद्वंद्वी उन सर्वोच्च दानवस्तर की प्रतिभाओं में से एक नहीं है जो चरम पर है, कोई और उसे मारने में सक्षम नहीं होगा। उन सर्वोच्च कुलीनों में से कुछ शायद जल्द ही उनके खिलाफ एक कदम उठाएंगे। जो किंगयाओ अवाक होकर गायब हो रहे सिलहूट को देखते रहे। उनके प्रकट होने से पहले कई लोग उनकी क्षमता पर संदेह कर रहे थे और विभिन्न कारणों से उन्हें मारना चाहते थे। कुछ बदला लेना चाहते थे, कुछ उससे ईर्ष्या करते थे, कुछ सम्राट के भाग्य को पाने के लिए थे। लेकिन अब कौन ऐसे विचारों को मन में रखने की हिम्मत करेगा? इस लड़ाई की खबर जल्द ही फैल गई। जिन लोगों ने शेखी बघारी की वे कृपान तलवार के अमर राजा को मार देंगे, वे सब चुप हो गए। अब वे इसके लिए मारे जाने की स्थिति में बकवास बोलने की हिम्मत नहीं कर रहे थे। कृपान तलवार अमर राजा की युद्ध उपलब्धियां उस लड़ाई के बाद बहुत चकाचौंध थीं।
ऐसा कोई नहीं था जिसे उनका नाम सुनते ही घबराहट न हुई हो। इस समय प्राचीन सम्राटों के शहर के बारे में अधिक समाचार फैल गए। उस राजकुमार चरित्र ने एक और संदेश भेजा कि अगर कृपान तलवार अमर राजा ने अभी भी उसे बाहर निकालने, उसके सामने घुटने टेकने और दया की भीख मांगने से इनकार कर दिया तो वह कृपान तलवार देने से पहले अपने खेती के आधार को अपंग करते हुए व्यक्तिगत रूप से उसका शिकार करने का कार्य करेगा। अपने दुश्मनों को मौत के घाट उतारने के लिए अमर राजा। जब यह खबर चारों ओर फैली तो कई लोगों ने प्रशंसा की। जैसा कि एक युवराज चरित्र से अपेक्षित था, वह वास्तव में काफी अत्याचारी था। कृपान तलवार अमर राजा कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो, फिर भी उसके पास इस व्यक्ति के सामने अहंकारपूर्वक कार्य करने की क्षमता नहीं होगी। आदित्य फिर गायब हो गया। इस बार वह युद्ध के लिए निकला क्योंकि उसे लगा कि उसके सम्राट का भाग्य अभी पर्याप्त मजबूत नहीं था। इसलिए वह उस स्थान पर आया जहां प्राचीन सम्राटों के शहर में कई प्रतिभाएं एकत्रित हुईं, अपने सम्राट के भाग्य को बढ़ने के लिए अपने सभी दुश्मनों को कुचल दिया। इस लड़ाई के बाद वह सीधे निकल गया प्राचीन सम्राटों के असीम विशाल शहर में अच्छे भाग्य की तलाश में। सम्राट का भाग्य नियति की संग्रहणीय मात्रा है। जिसकी नियति जितनी मजबूत होगी, उसे सौभाग्य के उतने ही अधिक अवसर देखने को मिलेंगे। इसके लिए आदित्य पहले ही वेरीफाई कर चुके थे। इस बार उसके सम्राट का भाग्य और भी तीव्र हो गया और जब वह किसी चमत्कारिक स्थान से गुजरा तो वह जिन रहस्यों को देख पाया, वे स्वाभाविक रूप से अधिक गहरे थे। जहां तक उस युवराज की आवाज की बात है, भले ही उसने उसे सुना हो, लेकिन उसने वास्तव में उसकी परवाह नहीं की। जब कोई अपने स्तर तक साधना कर लेता है तो उसके हृदय की स्थिति स्वाभाविक रूप से असाधारण होगी। किसी के द्वारा बोले गए शब्दों के कारण वह कैसे क्रोधित होगा? इसके अलावा यह अफवाह थी कि राजकुमार उन सर्वोच्च प्रतिभाओं में से एक था जो प्राचीन सम्राटों के शहर में एक दानव स्तर की प्रतिभा के शिखर पर खड़ा था। भले ही वह उसे हरा सके तो इससे क्या? अभी आदित्य को जो काम करना था वह था अपनी ताकत को शिखर स्तर तक पहुंचाना। जब वह उस बिंदु पर पहुंचा तो उसे विश्वास था कि वह प्राचीन सम्राटों के शहर में सभी अमर राजाओं को पार करने में सक्षम होगा। उस समय यहाँ सम्राट का भाग्य उसके शरीर पर संचित अधिक से अधिक नीति के रूप में होगा। हालांकि अपनी शक्ति को बढ़ाना एक दिन में नहीं किया जा सकता, विशेष रूप से तब जब व्यक्ति पहले से ही आदित्य के साधना क्षेत्र में था। कुछ लोग यहाँ हजारों या दस हजार साल से अटके हुए थे और फिर भी वहां से निकलने में असमर्थ थे। यद्यपि युग बदल रहा था और अनेक श्रेष्ठ पात्र प्रकट हुए थे, किंतु कुछ अवसरों के बिना अल्पकाल में शिखर मंच पर पहुंचना उनके लिए लगभग असंभव था। ऐसे अवसरों के लिए आदित्य स्वाभाविक रूप से उन्हें प्राचीन सम्राटों के शहर में ही खोज सकते थे। केवल वे ही नहीं, शिखर पर खड़े उन प्रतिभाओं के लिए भी वे अवसरों की तलाश में जंगल तलाश रहे थे। उनके नाम पहले से ही पूरे शहर को हिला चुके हैं और उन सभी के पास सम्राट के भाग्य की प्रचुर मात्रा थी, लगभग उस बिंदु तक जहां उनका भाग्य भौतिक हो गया था। इसलिए क्योंकि वे प्राचीन सम्राटों के शहर में अधिक चीजें देखने में सक्षम थे, उन्होंने स्वाभाविक रूप से अधिक चीजों के बारे में सीखा।
यही कारण है कि कृपान तलवार अमर राजा बिना किसी निशान के गायब हो गया, लेकिन अन्य सामान्य विशेषज्ञ जो उसका शिकार करना चाहते थे, उन्हें पता नहीं था कि ऐसा क्यों था। इनमें वायलेट सम्राट द्वारा यहाँ भेजे गए अमर राजा और नौ सम्राटों के अमर साम्राज्य द्वारा यहाँ भेजे गए एक शिखरचरण के राजकुमार चरित्र भी थे। कृपान तलवार अमर राजा ने अपने नौ सम्राटों के अमर साम्राज्य के कई विशेषज्ञों को मार डाला। प्रतिशोध का यह ऋण निश्चित रूप से चुकाना पड़ा। वह राजकुमार भी था जिसने संदेश भेजा था कि आदित्य दया की भीख मांगे। उसकी आवाज पूरी तरह से अवहेलना और कृपान तलवार अमर राजा यह बना रही है जैसे कि उसके शब्द एक बोझ थे। वह स्वाभाविक रूप से बेहद क्रोधित था और उसने अपने अधीन विशेषज्ञों को एक आदेश भेजा कि वह कोई कसर न छोड़े और कृपान तलवार अमर राजा की खोज करे। हालांकि कोई उसे कैसे ढूंढ पाएगा। अभी आदित्य एक दूर पहाड़ पर आ गया। वह पहले भी यहाँ था और उसके बाद भी उसे पहले से ही लगा कि यह पर्वत अद्वितीय है। अतीत में उसके सम्राट का भाग्य उसके लिए यह समझने के लिए काफी था कि यह स्थान कितना खास था, लेकिन वह यहाँ के रहस्यों को पूरी तरह से नहीं देख पाया था। इस बार अपने बादशाह की किस्मत बढ़ने के बाद वह एक बार फिर यहाँ आया। भयानक सुनहरी रोशनी से उसकी आंखें चमक उठीं और पल भर में उसके सामने का दृश्य बदल गया। इस उजाड़ पहाड़ पर एक प्राचीन अमर महल दिखाई दिया। इसके चारों ओर ऊंचे मंडप थे और यहाँ तक कि बहते पानी की धाराएं और एक पहाड़ पर नीचे गिरता एक झरना भी था। अपने सदमे के लिए आदित्य ने पाया कि वास्तव में उसके सामने दो पूरी तरह से अलग दृश्य थे। क्या यह किसी मायावी रचना का उपोत्पाद है? लेकिन चीजें इतनी वास्तविक क्यों हैं? आदित्य ने चुपचाप सोचा। उसने इस स्थान का सर्वेक्षण किया और धीरे धीरे आगे बढ़ा। एक क्षण बाद उसने एक जिथर की मधुर धुन सुनी और उस दिशा में चलने के अलावा और कुछ नहीं कर सका। वह एक धारा के सामने एक मंडप में आया। लंबे काले बालों के साथ एक अधेड़ उम्र की शख्सियत थी जो वर्तमान में जिथर बजा रही थी। इस समय अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने अपनी निगाहें उठाईं और आदित्य को घूरने लगा। इस पल में ऐसा लग रहा था कि आदित्य पूरी तरह से दिखाई दे रहे हैं क्योंकि उन्होंने एक भ्रमपूर्ण शून्य में प्रवेश किया था। इस विशाल स्थान में केवल वह और वह मनुष्य ही अस्तित्व में थे। आप कौन हैं? एक ईथर आवाज बहती है। आदित्य इस भ्रम से मुक्त होना चाहता था, फिर भी वह कितना भी प्रयास कर ले व्यर्थ था। यह भ्रम बहुत अत्याचारी था, उसे एक नजर से ही अपने में खींच लिया। उसके पास स्वतंत्र रूप से संघर्ष करने का कोई रास्ता नहीं था। मैं कृपान तलवार अमर राजा हूं, आदित्य बोला। यह पूरा सच नहीं है, है ना? आपके चेहरे पर एक कंसीलर मास्क है। आप अपनी पहचान क्यों छुपा रहे हैं? वह आवाज एक बार फिर गूंज उठी। आदित्य का दिल कांप उठा। उसे उम्मीद नहीं थी कि वह इस व्यक्ति के माध्यम से देखा जाएगा। आदित्य ने अपना मुखौटा हटा दिया और अपनी मूल विशेषताएं प्रकट की। मेरा नाम आदित्य है। मेरे पास अपनी पहचान छुपाने के अलावा कोई चारा नहीं है क्योंकि मेरे बहुत सारे दुश्मन हैं।
वरिष्ठ, कृपया अपराध न करें। जैसे ही उनकी आवाज़ की आवाज़ फीकी पड़ी, मायावी शून्य उसके साथ गायब हो गया। वह एक बार फिर एक अधेड़ उम्र के आदमी के सामने खड़ा हो गया, जो जीर बजा रहा था। अधेड़ उम्र के आदमी की आँखें बेहद भयानक थीं, जिसके भीतर एक प्राकृतिक थोपना था। वरिष्ठ, आपके खेती के आधार को देखते हुए आप प्राचीन सम्राटों के शहर में क्यों हैं? आदित्य कुछ सकपका गया। आपको पूरी तरह से पता नहीं है कि प्राचीन सम्राटों का शहर किस प्रकार का स्थान है, ठीक है। उस अधेड़ उम्र के आदमी ने अपना सिर उठा लिया क्योंकि उसकी काली आँखें आदित्य को घूर रही थीं। जूनियर ने केवल सुना है कि प्राचीन सम्राटों का शहर एक स्वतंत्र स्थान पर है, जिसमें अन्य अमर क्षेत्रों से दाव तत्व हैं। मुझे नहीं पता कि यह सच है या गलत, क्या वरिष्ठ कृपया मुझे कुछ मार्गदर्शन प्रदान करेंगे? आदित्य ने हाथ जोड़कर पूछा। यह आदमी एक नज़र से ही उसे मायाजाल में फंसाने में सक्षम था। वह निश्चित रूप से एक अत्यंत शक्तिशाली विशेषज्ञ था। इस स्वतंत्र स्थान में कुल तीन आयाम हैं। लेकिन तीसरे स्तर के लिए इसे एक ओवरलैप आयाम के रूप में जाना जाता है, जिसमें सम्राट और राजा एक ही स्थान पर अलग अलग होते हैं। अमर राजाओं के लिए विरासत और सौभाग्य को जब्त करने से सम्राटों को रोकने के लिए यही कारण था कि ओवरलैप आयाम बनाया गया था। आप लोग एक दूसरे को नहीं देख सकते, केवल वही आपकी दृष्टि में होंगे, लेकिन वास्तव में सम्राट और राजा दोनों एक ही आयाम में हैं। आदित्य की आँखें चमक उठीं। क्या वास्तव में ऐसा कुछ था? अन्य अमर लोगों के ताओ तत्वों के लिए यह सच है, लेकिन वे सभी युगों में मौजूद नहीं होंगे। केवल जब प्राचीन सम्राटों के शहर के नियम बदल गए और एक बिल्कुल नए सर्वोच्च युग का अवतरण आसन्न है, तभी ये दाओ तत्व प्रकट होंगे। साथ ही, ऐसे युग में इन दाओ तत्वों की विरासत के लिए संघर्ष करने की कीमत बहुत अधिक है, उस अधेड़ उम्र के आदमी ने समझाया। कीमत क्या है? आदित्य ने पूछा। जब एक प्रकार का दाव तत्व प्रकट होता है तो निश्चित रूप से कई विशेषज्ञ एक दूसरे के खिलाफ संघर्ष कर रहे होंगे। स्थिति बेहद क्रूर है क्योंकि प्रत्येक दाव तत्वों की विरासत केवल एक व्यक्ति तक ही सीमित है। इसलिए इसके लिए लड़ने वाले विशाल बहुमत अंत में मर जाएँगे। जब तक तुम एक विरासत प्राप्त करना चाहते हो, तब तक तुम्हें रक्त और वध के मार्ग पर चलना होगा, स्वर्ग के नीचे सभी को पराजित करना होगा। आदित्य की आँखें छलक उठीं क्योंकि उसके दिल में एक सदमा लगा। उस मामले में ब्लैक ड्रैगन ने यह क्यों कहा कि नियम और युग बदल गए हैं और वह चाहता था कि वह फिर से शुरू करे, अन्य सर्वोच्च प्रतिभा के खिलाफ संघर्ष करे, क्या यह था? वरिष्ठ इन बातों के बारे में इतने स्पष्ट क्यों हैं? आदित्य ने उत्सुकता से पूछा। सीनियर, तुम कौन हो? तुम यहाँ क्यों हो? हाँ हाँ क्या आपको यह अजीब लग रहा है? क्योंकि मैं उन लोगों में से एक हूँ जो दाव तत्वों से विरासत हासिल करने में विफल रहे और हमेशा के लिए प्राचीन सम्राटों के शहर में दबा दिए गए हैं। उस विशेषज्ञ ने आह भरी, जिससे आदित्य का दिल तेज़ी से धड़कने लगा। वरिष्ठ, आप प्राचीन युग से हैं? यह सही है। मैं ही नहीं, हर युग के लिए यहाँ लाशों की संख्या अनगिनत है। लेकिन कई सर्वोच्च पात्र ऐसे भी हैं जिनकी मृत्यु नहीं हुई। उनकी खेती को सील कर दिया गया और उन्हें शहर के भीतर दबा दिया गया। साधारण लोगों के पास हमें महसूस करने या देखने का कोई तरीका नहीं होगा, लेकिन क्योंकि आपके पास पर्याप्त सम्राट का भाग्य है और मेरे साथ भी इसी तरह की कानून की विशेषता है, आप इस जगह को महसूस कर सकते हैं और मुझे देख सकते हैं।
क्या कानून विशेषता? आदित्य ने पूछा। सपनों की कानून ऊर्जा। क्या यह जगह सीनियर द्वारा बनाई गई ड्रीमस्केप है? आदित्य की निगाहें टिमटिमा उठी। उस मामले में, उस भ्रमपूर्ण शून्य में मैं पहले फंस गया था, क्या वरिष्ठ द्वारा बनाया गया एक सपना था? आपकी प्रतिक्रिया वास्तव में तेज है। यहाँ जो कुछ भी देखते हो, वे सब स्वप्न हैं। जब स्वप्न शक्ति का किसी अन्य ऊर्जा के साथ विलय हो जाता है तो भीतर फंसे लोगों को यह महसूस होगा कि सब कुछ भ्रम होने के बावजूद वास्तविकता से कोई अंतर नहीं है। आपके शरीर पर सम्राट के भाग्य की मात्रा देखकर मैं कह सकता हूं कि शहर के नियम बदल गए हैं और नए युग का आगमन हो रहा है। उस अधेड़ आदमी ने आह भरी। जूनियर सीनियर को यहां से निकलने में कैसे मदद कर सकता है? आदित्य ने पूछा। मुझे मुक्त होने में मदद करें। हाँ हाँ हाँ, वह अधेड़ आदमी जोर जोर से हंसने लगा। हम भाग्य से जुड़े हुए हैं, इसलिए मैंने आपसे मिलने और क्रूर सच्चाई के बारे में बताने का फैसला किया। आप सबसे अच्छा अपना ख्याल रखें। जैसे ही उनकी आवाज की आवाज फीकी पड़ी, उनकी आंखों के सामने का दृश्य गायब हो गया। आदित्य अभी भी पहाड़ के सामने खड़ा था, लेकिन उसकी आंखों के सामने अब सब कुछ बस सुनापन था। वह अधेड़ उम्र का आदमी ऐसा था मानो उसका कोई अस्तित्व ही न हो। आदित्य ने पालथी मारकर सीधे यहीं मौके पर खेती की। ओवरलैपिंग आयाम, वास्तविकता जैसे सपने। आदित्य को लगा कि उसने एक अंतर्दृष्टि प्राप्त कर ली है। वह क्षेत्र में रहने वाले स्वप्न बल के अवशेषों को महसूस कर सकता था। इससे पहले उन्होंने दुःस्वप्न तलवार कला बनाने के लिए स्वप्न के नियमों का उपयोग किया था, लेकिन इसके बजाय अन्य चीजों के लिए स्वप्न बल का उपयोग करने में सक्षम होना चाहिए। प्रत्येक साधना सत्र ने आदित्य की कानून की ऊर्जाओं की समझ को गहरा होने दिया क्योंकि उनका साधना आधार थोड़ा थोड़ा ऊपर चढ़ गया। काफी देर बाद आदित्य विदा हुए। उसने जंगल में घूमना जारी रखा और कई चमत्कारिक दृश्य देखे और खेती करने के लिए कुछ गुप्त खंडहरों में भी प्रवेश किया। उसके अपने अवसर थे और अनजाने में उसने पहले ही प्राचीन सम्राटों के शहर में कई साल बिताए थे। इन वर्षों के दौरान प्राचीन सम्राटों का शहर बदलता रहा और कई घटनाएं सामने आईं। उदाहरण के लिए, एक विशाल विशाल वृक्ष था जिसकी चोटी आकाश को छूती थी। इसने एक भयानक कानून ऊर्जा को विकीर्ण किया जिसने इसके नीचे खेती करने वाले लोगों को बढ़ावा दिया। पहाड़ों पर फूल पैदा हो रहे थे, इसे एक प्रेरी में बदल रहे थे। हवा और बिजली के नियमों से शक्ति निकल रही थी जिसने किसी को भी मार डाला था। ये चमत्कारिक घटनाएं डेमोंगोड मुटनैन के वंश के समान थीं। बहुत से लोगों ने कहा कि वे इस बात के पूर्व संकेत हैं कि जल्द ही विशाल सौभाग्य के कई अवसर सामने आएंगे। प्राचीन सम्राटों के शहर में जल्द ही एक बड़ा तूफान आएगा। अंत में जिस दिन के बारे में बात कर रहे थे वह आ गया। प्राचीन सम्राटों के शहर के हवाई क्षेत्र में एक शानदार प्रकाश झर रहा था जो सब कुछ रोशन कर रहा था। इस पल में वह ऊंचा पेड़ और अधिक जीवंत हो गया। उसकी शाखाएं आपस में मुड़ गईं, मानो वह किसी देवता को सम्मान दे रहा हो। प्रैरी की फूलों की पंखुड़ियां परिवर्तन का स्वागत करने के लिए जीवन शक्ति से लबरेज उत्तेजित रूप से घूम रही थीं। इस समय प्राचीन सम्राटों के शहर के अनगिनत सर्वोच्च पात्रों ने अपना सिर उठाया और आकाश की ओर देखा। वहां पर वे असीम धाविका प्रकाश को महान दाव के प्राचीन धागों में बदलते हुए देख सकते थे, जो उनके प्रत्येक हृदय को झकझोर कर रख देता था। विरासत जो हम दाओ तत्वों से प्राप्त कर सकते हैं, क्या ये पौराणिक कथाओं में उल्लिखित कहानियां हैं?
वास्तव में यहाँ प्राचीन सम्राटों के शहर में अन्य अमर लोगों से विरासत में मिली हैं। किसी ने चौंक कर कहा, एक तूफ़ान ने प्राचीन सम्राटों के पूरे शहर को कांपने का कारण बना दिया। वे हवा में स्वर्गीय अवसरों को महसूस कर सकते थे। जैसा कि अपेक्षित था, युग में परिवर्तन के कारण शहर के नियम बदल गए। उन्होंने इससे पहले ऐसी घटना न कभी देखी थी और नहीं सुनी थी। उन्होंने केवल अपने बड़ों को किंवदंतियों में ताओ तत्वों के बारे में थोड़ा सा उल्लेख करते हुए सुना। लेकिन यह सोचने के लिए कि वे आज इसे व्यक्तिगत रूप से देखेंगे। प्राचीन सम्राटों के शहर में उजाड़ के एक निश्चित खंड पर आदित्य ने अपना सिर झुकाया और आकाश की ओर देखा। उसके चारों ओर घास के अनगिनत ब्लेड तेज हो गए, जो समय बीतने के साथ साथ तेज होने वाली कानून ऊर्जा को विकीर्ण कर रहे थे। बहुत आगे पर्वत श्रृंखला पर चट्टानों से फूल की पंखुड़ियाँ दिखाई दे रही थीं। आश्चर्यजनक दृश्यों के बावजूद यह ऐसा था जैसे उसने उनमें से कोई भी नहीं देखा। प्रकाश की एक चकाचौंध करने वाली किरण आकाश से नीचे गिरती है। क्या यह उन दाओ तत्वों में से एक था जिनके बारे में उस विशेषज्ञ ने सपने में बताया था जो उसने पहले देखा था? यदि कोई वास्तव में इन दाओ तत्वों की विरासत के लिए संघर्ष करना चाहता है तो ऐसा करने वालों में से अधिकांश की मृत्यु हो जाएगी। उस विरासत के मुक्त रहने के लिए संघर्ष करने वाले सभी प्रतिभाओं को हराना था या वे दाओ तत्वों के प्रतिबंधों से बंधे होंगे और या तो मर जाएँगे या प्राचीन सम्राटों के शहर के भीतर हमेशा के लिए दबा दिए जाएँगे। वह हवा में उड़ गया और दूर तक देखने लगा। उसने महसूस किया कि वह प्राचीन सम्राटों के शहर के केंद्रीय क्षेत्र के जितना करीब होगा, प्रकाश की किरणें उतनी ही तेज होंगी। ऐसा प्रतीत होता था कि दाओ तत्व से ऊर्जा भी स्पष्ट थी। जैसे ही वह वहाँ की ओर बढ़ा, एक कदम के साथ उसका सिलहूट चमक उठा। केवल आदित्य के लिए ही नहीं, अभी ऐसे कई विशेषज्ञ भी थे जो मध्य क्षेत्रों की ओर दौड़ रहे थे, प्रकाश की किरण के करीब और करीब जा रहे थे। ऐसा लगा जैसे उन्हें डर था कि अगर वे देर से पहुँचे तो कहीं कुछ खो न जाए। हवा में रोशनी में नहाते हुए कई शानदार आकृतियाँ हवा में उड़ गईं। वे यह देखना चाहते थे कि यह ताओ तत्व किस बारे में है, लेकिन उनमें से कोई भी इसके आर पार नहीं देख पा रहा था। यह दाओ तत्व बहुत रहस्यमय है। इससे पहले कि हम इसे समझ सकें, हमें किन कानून विशेषताओं की आवश्यकता है? हाँ, ताओ तत्वों की उपस्थिति के साथ प्राचीन सम्राटों के शहर के आसमान में घटनाएँ दिखाई दी। यह बस चौंकाने वाला है, मैंने असंख्य अस्तित्वों को विकसित होते हुए महसूस किया, साथ ही बुद्धपथ की कुछ ऊर्जा भी। ऐसा एहसास बेहद अजीब है, लेकिन मैं बता नहीं सकता कि आखिर चल क्या रहा है। ऐसा लगता है कि हम पहले बहुत उत्साहित थे। यदि हम इसके आर पार नहीं देख पाते हैं तो यह ताओ तत्व हमारे लिए पूरी तरह से अनुपयोगी है। आखिर क्या ये विरासतें केवल उन परम पुरुषों की हैं जो शिखर पर खड़े हैं? बहुत से लोगों ने अपनी प्रारंभिक उत्तेजना के बाद सभी ने पाया कि वे कुछ भी समझ नहीं पा रहे थे और पछतावे के अलावा और कुछ नहीं कर सकते थे। उधर देखो, एक अमर राजा ने दूरियों की ओर इशारा किया। कई विशेषज्ञ अलग अलग जगहों पर हवा में आलथी पालथी मारकर बैठे थे क्योंकि उनके शरीर रोशनी से चमक रहे थे, जबकि वे चुपचाप समझ हासिल करने की कोशिश कर रहे थे।
कुछ सर्वोच्च चरित्र ऐसे भी थे, जिनके सम्राट का भाग्य एक शानदार रोशनी से चमक उठा था जो उनके चिंतन के अनुसार दाओ तत्व से मेल खाता था। यह एक बुद्धपथ दाओ तत्व है, एक प्राचीन बुद्ध के बोलते समय एक विशेषज्ञ ने अपनी हथेलियों को एक साथ दबाया था। ऐसा लगता है जैसे सम्राट का भाग्य हमें दाओ तत्व के रहस्यों को देखने में मदद करने में सक्षम है, बुदबुदाते हुए किसी को ज्ञान हुआ। सम्राट का भाग्य भी भाग्य था। जिन लोगों में इसकी कमी थी, उनके पास अपने प्राणियों पर कोई नियति संचित नहीं थी। यहाँ तक कि अगर दाओ तत्व उनके सामने प्रकट होते हैं तो उनके पास भी विरासत प्राप्त करने का कोई मौका नहीं होगा। यह कितना क्रूर था। शिखर पर केवल उन पात्रों को ही यह सौभाग्य प्राप्त करने का अवसर मिलेगा। हालाँकि कुछ असामान्य तार्कीय कृषक भी थे, जिनकी सूक्ष्म आत्माएँ बुद्धपथ की थीं, जो दाओ तत्व के साथ एक अनुनाद प्राप्त कर रही थीं, जिससे उन्हें इसके कुछ हिस्सों को स्पष्ट रूप से देखने की अनुमति मिली। उन्होंने तुरंत अपने हृदय की स्थिति को शांत किया और अधिक अंतर्दृष्टि प्राप्त करने पर ध्यान केंद्रित करते हुए गंभीर अभिव्यक्ति की। एक निश्चित दिशा में गुजी प्रकट हुई। उसने अपनी हथेलियों को एक साथ दबाया हुआ था और एक बुद्ध जन्मजात तकनीक का परिक्रमण कर रहा था क्योंकि उसकी आँखें सुनहरी रोशनी से चमक रही थीं। जैसे ही वह प्रकाश की किरण को घूरता था, उसके चारों ओर बुद्धि की दौड़ दौड़ जाती थी। वह कुछ हद तक सफल रहा क्योंकि वह महान दाव की फुसफुसाहट की आवाज़ सुन सकता था। यह वास्तव में एक बुद्धपथ दाओ तत्व है, बुझी को इस बात का यकीन था। यदि यह बुद्धपथ दाओ तत्व नहीं होता तो सम्राट के भाग्य की अपनी राशि को देखते हुए वह शायद कुछ भी महसूस नहीं कर पाता। बुद्धपथ दाओ तत्व। क्या अफसोस है, यह उजाड़ पहाड़ों से बड़े राक्षसों के लिए हमारे लिए बेकार है। हवा में एक निश्चित क्षेत्र में राक्षसी विशेषज्ञों का एक समूह जो कि भव्यता विकीर्ण कर रहा था, वहाँ खड़ा था। मुख्य दैत्य ने एक शाही और अद्वितीय आभा बिखेरते हुए प्रकाश की किरण को देखा। हाँ, हम राक्षस किसी भी हाल में इसकी साधना नहीं कर सकेंगे। लगता है उन गंजे गधों, भिक्षुओं को सच में अपने भाग्य का धन्यवाद करना पड़ रहा है। एक और बड़ा दानव बोला। वे एक सन कैरेज में बैठे थे, जिससे महिमा की हवा निकल रही थी। यहाँ के विशेषज्ञ मेघों के समान अनेक थे और सभी के पास असाधारण आभा थी। नेतृत्व करने वाला दानव कोई और नहीं बल्कि वही था जिसने उस समय ताई हुआ अमर राजवंश के एक युवराज को मार डाला था। वह क्षेत्र में मौजूद सबसे कुलीन बड़े राक्षसों में से एक था। केवल वह ही नहीं, मानवता और दानव प्रकार के कई शिखर पात्र भी थे जो हवा में प्रकट हुए। उनके लिए जो अभी तक यहाँ नहीं थे, वे निश्चित रूप से भाग रहे थे। उन सभी ने अपनी साधना बंद कर दी और दाओ तत्व के रहस्यों को जानना चाहते थे। इन लोगों में एक निश्चित दिशा में सुंदरियों का एक समूह था, जो करिश्मा और आकर्षण को विकीर्ण करता था। उन्हें देखते ही बहुत से लोग महसूस करेंगे कि उनका दिल मोहित हो गया है। यहाँ तक कि अमर राजा भी लापरवाही से नज़र डालने की हिम्मत नहीं करेंगे। ये सुंदरियाँ बहुत खूबसूरत थीं और यह विशेष रूप से मुख्य सुंदरता के लिए ऐसा था। नश्वर धूल से अछूती, एक पारलौकिक आभा बिखेरते हुए वह सफ़ेद रंग में लदी हुई थी। वह अतुलनीय रूप से शुद्ध और निर्दोष लग रही थी और उसकी त्वचा उसके वस्त्रों की तरह ही गोरी थी, उसके कपड़ों से उसकी आकृति और भी बढ़ गई थी। वह इतनी संपूर्ण थी कि उसमें कोई दोष नहीं था। उसकी विशेषताएँ एक मूर्तिकला की तरह उत्कृष्ट थीं, फिर भी भीतर कुछ दिव्य होने का संकेत था, जैसे कि वह नश्वर दुनिया में मौजूद नहीं थी।
महिला के ललाट के मध्य में एक फीकी कमल की छाप देखी जा सकती है, जिससे उसकी सुंदरता कुछ बिंदुओं से बढ़ जाती है। वह शुद्ध और पवित्र वहाँ खड़ी थी, फिर भी निस्संदेह उसकी आभा में राक्षसी ची का अंश था। वास्तव में कोई ऐसा पवित्र और पवित्र राक्षस था। यह बस सभी की कल्पनाओं को पार कर गया। जो किंग्याओ भी यहाँ थे। वह खुद एक दुर्लभ सुंदरता थी। हालाँकि जब उसके बगल में रहने वाले अमर राजाओं ने उस महिला पर नज़र डाली और उस पर नज़र डाली तो उन्हें वास्तव में पता चला कि यह सुंदरता या हाव भाव के मामले में हो, जो किंग्याओ एक निम्न दर्जे का था। उन महिलाओं ने ऐसा महसूस किया जैसे उन्हें इस दुनिया में बिल्कुल भी मौजूद नहीं होना चाहिए। लोमड़ी जो किंग्याओ ने चुपचाप अपने दिल में कोसा। उसके लिए ऐसी स्त्री को देखना बहुत दुर्लभ था जिसका आकर्षण और सुंदरता उससे अधिक हो। लेकिन इस महिला के सामने उसके पास यह स्वीकार करने के अलावा कोई विकल्प नहीं था कि वह हीन है। उसके दिल में ईर्ष्या का हल्का सा निशान भी था। इसके अलावा महिलाओं का यह समूह वास्तव में सभी लोमड़ियों, नौ पूंछ वाले लोमड़ियों हैं। उस राक्षसी महिला ने जो किंगयाओ की तरफ़ देखा भी नहीं था, लेकिन वह आकाश से प्रकाश की किरण को देख रही थी। केवल जो किंगयाओ ही महिला को एक प्रतियोगी के रूप में मान रहे थे, क्योंकि वह खुद की तुलना कर रही थी। इसके अलावा सभी अलग अलग दिशाओं में एक के बाद एक शानदार पात्र प्रकट हुए। आदित्य आखिरकार दौड़ पड़े। उसकी नज़र प्रकाश की किरण पर पड़ी और उसके सम्राट के भाग्य के कारण वह स्पष्ट रूप से अनगिनत रनों से बने प्रकाश को देख सकता था जो उसकी आँखों के लिए स्पष्ट थे। वह यह भी बताने में सक्षम था कि यह एक बुद्धपथ दाव तत्व था। यहाँ के प्रत्येक भाग में एक रहस्यमयी ऊर्जा समाहित थी जो बौद्धपथ के साधकों के लिए अंतर्दृष्टि प्राप्त करने के लिए उपयुक्त है। रन जो बिना रुके नीचे गिरते थे, महान दाव पर एक किताब के शब्दों की तरह थे, जो कि बहुत गहरे थे। आदित्य ने बुजी को देखा। वह व्यक्ति बुद्धपथ में साधना करता है और इस दाव तत्व को महसूस करने में सक्षम था। अफसोस की बात है कि उसके सम्राट का भाग्य पर्याप्त नहीं था और उसके पास इसके रहस्य को देखने का कोई तरीका नहीं था। कृपाण तलवार अमर राजा। यह साथी आखिरकार दिखाई दिया। वह वास्तव में कृपाण तलवार अमर राजा है। यह साथी एक शानदार लड़ाई के बाद कई सालों तक हमेशा के लिए गायब हो जाता है। अब जबकि दाव तत्व प्रकट हो गए हैं तो अंततः वह इसे और अधिक नियंत्रित नहीं कर सका और न छिपाने का फैसला किया। लेकिन उसके दुश्मन उसे कैसे बख्शेंगे? जो किंग्याओ ने भी आदित्य को देखा। उसकी आँखों में एक अजीब सी रोशनी चमक उठी, यह पागल फिर से प्रकट हुआ और उसके पीछे सम्राट के भाग्य की मात्रा वास्तव में पहले से ही इतनी मज़बूत थी। यह बहुत चौंकाने वाला था, उसे पहले से ही उस बिंदु पर होना चाहिए जहाँ वह चोटी पर खड़े उन प्रतिभाओं के खिलाफ लड़ सके। हालाँकि आदित्य की प्रसिद्धि अभी तक उनके जितनी अधिक नहीं थी, फिर भी उसने जो कर्म किए हैं और उसकी युद्ध की उपलब्धियाँ बहुत ही चमकदार थीं, जिसके परिणामस्वरूप उसे इतना अधिक सम्राट का भाग्य मिला। कुछ और भी बड़े दैत्य थे जिन्होंने आदित्य पर सम्राट के भाग्य की मात्रा देखी। उनमें से एक बड़ा राक्षस ठंडेपन से बोला, यह मानव कृषक कौन है? उसके पास वास्तव में सम्राट के भाग्य की इतनी चौंकाने वाली राशि है।
आप कौन हैं? तुरंत उजाड़ पर्वत से एक और बड़ा दानव आदित्य के पूछने पर सीधे उसकी ओर देखने लगा। अपनी तकटकी में एक चमक के साथ आदित्य उस बड़े राक्षस की ओर मुड़ा जिसने जवाब दिया, यह आसन कृपान तलवार अमर राजा है। कृपान तलवार अमर राजा, यह सोचने के लिए कि आपके पास ऐसी शक्ति है। कोई आश्चर्य नहीं कि तुम उस समय इतने अहंकारी हो जब हम सम्राट शहर को देख रहे थे। एक और बड़ा दानव बोला, यह कोई और नहीं बल्कि राक्षसी युवक था जो उस समय तैरते सिंहासनों में से एक पर बैठा था। वह पहले कृपान तलवार अमर राजा से मिला था। हमें अभी भी याद है कि आपने मेरी जाति के एक सदस्य को कैसे मार डाला था। यह सोचना कि अब आप प्राचीन सम्राटों के शहर में इतने प्रसिद्ध हैं। मानव रूप में एक राक्षसी अजगर हिमाच्छादित स्वर में बोला, आदित्य को घूर रहा था। यदि आप बदला लेना चाहते हैं तो आप कभी भी अपनी चाल चल सकते हैं। आदित्य की अभिव्यक्ति शांत थी क्योंकि वह यहाँ के बड़े राक्षसों को देख रहा था। क्या अहंकार है? सम्राट के भाग्य की प्रचुर मात्रा के साथ एक सर्वोच्च बड़ा राक्षस ठंडेपन से बोला। हालाँकि चूँकि आप प्राचीन सम्राटों के शहर में इतने प्रसिद्ध हो सकते हैं तो संभवतः सबसे साधारण शिखरवस्था वाले दानव राजा आपको पराजित करने में सक्षम नहीं होंगे। कोई आश्चर्य नहीं कि आपको खुद पर इतना गर्व है। लेकिन अभी मैं आपको अधिक संयम के साथ बेहतर कार्य करने की सलाह देता हूँ। मुझे उसे मारने दो, एक बड़ा राक्षसी ढंग से बोला। उसकी कोई ज़रूरत नहीं है, निश्चित रूप से अन्य इंसान उससे निपटने के लिए कदम उठाएँगे। आपको अभिनय करने की आवश्यकता क्यों है? एक बड़ा राक्षस बोला। और जैसा कि अपेक्षित था, इसी क्षण मनुष्यों का एक समूह प्रकट हुआ। नेतृत्व करने वाला व्यक्ति पीले वस्त्र पहने था और उसमें भव्यता थी और दुनिया के राजा की तरह एक अद्वितीय आभा थी। इस भीड़ के भीतर आदित्य ने एक जाना पहचाना चेहरा भी देखा, हुआंग शेतियन जो अमर राजा के दायरे में था। स्पष्ट रूप से विशेषज्ञों का यह समूह नौ सम्राटों के अमर साम्राज्य से था। नेतृत्व करने वाला व्यक्ति एक असीम विशाल और शक्तिशाली आभा से भरा हुआ था। उसके सिर पर एक मुकुट था और यह स्पष्ट था कि वह नौ सम्राटों के अमर साम्राज्य का एक युवराज चरित्र है, एक असाधारण स्थिति वाला व्यक्ति। वह यहाँ अपने साम्राज्य के इस समूह के नेताओं में से एक था जिसने प्राचीन सम्राटों के शहर में प्रवेश किया था। आदित्य ने हुआंग शातियन को पहचान लिया, लेकिन हुआंग शातियन को इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि कृपान तलवार अमर राजा कोई और नहीं बल्कि आदित्य था। इसलिए उसके हाव भाव में कोई बदलाव नहीं आया, वह हमेशा की तरह ठंडा था। आखिरकार कृपान तलवार अमर राजा ने अपने नौ सम्राटों के अमर साम्राज्य के कई विशेषज्ञों को मार डाला था।